नागरिक बंधो, भरत भाई, जो मेरे आदरने हैं, अग्रज हैं, उनके साथ बैठे हुए श्री अजय भाई, यहां के काम में मेरा सहयोग करने वाले सभी सहयोगी मित्रो, मैं बहुत आभरी हूँ आपका कि आप अपने समय निकाल कर यहां आए हैं, और मैं आपके साथ अप आपने भारत देश की कुछ समस्याओं के बारे में, और उन समस्याओं का कुछ समाधान हो सकता है उसके बारे में, कुछ छोटी छोटी लेकिन बहुत गंभीर और महत्वूर बाते कहने के लिए आया हूँ, पिछले वर्ष भी में आया था, आप में से कुछ लोगों ने श पिनने में ना आई हो, पढ़ने में भी ना आई हो, और भारत के बारे में कभी विचार करते समय आपके मन में भी ना आया हो, ऐसी कुछ बाते मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, मेरी कुछ बाते शेयर करूँ, उसके पहले एक छोटी सी जानकरी देना चाहता हूँ, जो एक लाख से ज़्यादा लोग दस वर्षों में मरे थे बीस हजार लोग तो एक रात में मरे थे और एक लाख से ज़्यादा लोग दस वर्षों में मरे थे 1984 से 1994 के बीच पर और पांच लाख लोग जिन्दी भर के लिए विकला नहीं हो गयते थोड़े दिन पहले अमेरिका में दुरगटना हुई थी जब उनके दो टावर टूट गए थे ट्रेड सेंटर उसमें भी मातर तीन हजार लोग मरे थे और वो तीन हजार लोगों के मरने का दुश्परिनाम क्या हुआ पूरी दुनिया पर वो आपने अपनी आँखों के सामें देखा अमरीका ने सारी दुनिया को सिर्प उठा लिया और दो देशों को जितना कर सकता था उतना बरबाद किया उसने इसी अमेरिका देश की एक कंपणी ने 1984 तीन दिसंबर को भारत देश के 20,000 लोगों को मारा था इसी अमेरिका की एक कंपणी अमेरिकन नागरिक मर जाए तो इराग और अफगानिस्तान पे हमला किया जा सकता है भारत के 20,000 नागरीक अमेरिका की कमपनी ने मार डाले दुनिया में कभी किसी ने ये सवाल नहीं उठाया कि इसका नियाए क्या होना चाहिए जो कमपनी इस काम में इन्वाल्व थी भोपाल गैस कांड में यूनियन कारबाइड उसका चीफ एक्सक्यूटिव ओफीसर वारिन एंडरसन उसके खिलाफ हमारे सुप्रीम कोट ने आदेश दिया सुप्रीम कोट के आदेश पर भोपाल की अदालत ने वारंट डिक्लेयर किया लेकिन ये वारंट डिक्लेयर हुआ 1986 में और अभी 2004 तक उसका पालन नहीं किया गया वारेन एंडरसन को अरेस्ट नहीं किया गया इससे भी ज़्यादा दुख और दुर्भा के इस भारत देश में ये है कि अभी थोड़े दिन पहले भारत देश के एक धर्म गुरू को गिरफतार कर लिया गया एक जूटे बयान के आधार पर लेकिन सारी दुनिया के सामने जो सिद्ध हुआ बोपाल गैस कांड उसके लिए जिम्मेदार व्यक्ति को अभी तक गिरफतार नहीं किया गया ना पुलिस ने कोई कारिवाही की ना भारत सरकार है भारत सरकार अभी तक अमरीका के साथ निगोशियेट कर रही है और वो निगोशियेशन पताने अगले 50 साल तक चल सकते है कि वारिन इंडर्सन को भारत में बेज दिया जाए और अमेरिकन गवर्मेंट कह रही है कि हम उसे भारत में नहीं बेज सकते मैंने इस पर जाननी की कोशिश की कि अमेरिकन गवर्मेंट को वारिन इंडर्सन से क्या लेना देना Warren Anderson अमेरिका की एक company का मालिक कही है उससे अमेरिका की सरकार को इतना प्रेम क्यों है जो वो भारत सरकार की बात को बराबर मना कर रही है बात में पता चला कि Warren Anderson अमेरिका में कोई छोटी-मोटी हस्ती नहीं है दुरुभागे और सौभागे जो भी मानी अमेरिका के लोगों का वहाँ जब चुनाव होता है राश्रुपती पत का उसमें दो राजनेतिक पार्टियां जब चुनाव लड़ती है डेमोक्रेट्स हैं और रिपब्लिकन्स इन दोनों ही कमपनियों इन दोनों ही राजनेतिक पार्टियों को सबसे ज़्यादा जो डोनेशन देने वाले लोग है उनमें वारिन इंडर्सन एक है अमेरिका की कोई सरकार की हिम्मत नहीं है वो रिपब्लिकन्स की हो या डेमोक्रेट्स की जो भारत में वारिन इंडर्सन को सौप सके और भारत की अदालत उस पर कोई नयाय दे सके भारत देश के बड़े-बड़े सॉलिसिटर्स के साथ इस विशह पर मैंने बात किया है इविन सोली सोराब जी जैसे लोगों से दीपांकर भटाचारे, अरुन जैटली जो अमीकन एक समय पर भारत में बड़े वकीलों में गिने जाते हैं इन सबसे इस विशह के मैंने बात किया है तो वो एक ही बात कहते बात को खतम कर देते हैं वो ये कहते हैं कि अमरीका के खिलाफ भारत सरकार की हिम्मत नहीं है ताकत नहीं है ये एक्शन लेने की इसलिए कुछ होता नहीं है अन्य था जमिया के किसी दूसरे देश में ये हत्याकांड हो गया होता या दुरगटना हो गई होती तो अब तक उसका चित्र कोई और ही होता अगर यूनियन कारबाइट ने ये दुरगटना फ्रांस में किया होता या जिर्मनी में किया होता या डेनमार्क में कर दिया होता या नीदरलेंड में कर दिया होता या ब्रिटेन में कर दिया होता या कोई और देश में कर दिया होता तो उसका चित्र कुछ और ही होता चोगी ये दुलगटना भारत में हुई और भारत की राजनेतिक पार्टियां आप जानते हैं कि कितनी गिरी गुई हैं कितनी नत्मस तक हैं अमरीका के सामने सब जो हैं हाथ बांदे खड़े रहते हैं भारत की प्रधान मंत्री से लेकर भित्य मंत्री तक और इस तरह से बातें करते हैं जैसे अमेरिका का extension दिल्ली में खुल गया हो अब तो हमारे प्रधान मंत्री को ये कहने में बिल्कुल शर्म नहीं आती है कि हमें तो अमेरिका की नीतियों पे ही चलना पड़ेगा क्योंकि हम उनसे करज लेते हैं ये बात भारत के प्रधान मंतुरी ने अब कहना शुरू कर दिया है तो अब हमारे देश की इस्तिती तो ऐसी है और ये बात मुझे बहुत चोट करती रही बहुत चुबन करती रही कि एक जिनमेदार नागरिक होने के नाते में भारत देश की ऐसी इस्तिती को या तो बैठे-बैठे बरदाश्ट करता रहूं देखता रहूं या इसको बदलने के लिए कुछ प्यास करूं बहुत लोग भारत में हैं मेरे जैसे हैं लेकिन वो बहुत सिने से जमने फ़स गए है वो मानते हैं कि कुछ हो नहीं सकता कुछ अच्छा नहीं हो सकता जो है वही सुईकार करना पड़ेगा लेकिन बहुत लोग ऐसे हैं भारत में जो ये मानते हैं कि नहीं कुछ करना चाहिए उसका परिणाम जो मिले, मिले लेकिन हमें प्रयास करना चाहिए मैं व्यक्तिगत रूप से कर्मन्ने वादिकारस्ते माफ अलेशु कदाचन में विश्वास करता हूँ भगवद गीता में करशन अरजुन को कह रहे हैं कि तुम कर्म करो और कर्म भारत सरकार के उस जीवन में तै कर लिया था कि मैं उझे अब देश के लिए समाज के लिए कुछ करना है मेरे व्यक्तिगत जीवन के लिए मैं कुछ नहीं करना है वहाँ से यात्रा शुरू हुई इस यात्रा में छे वर्ष के बाद थोड़ी सफलता मिली और वो सफलताइस रूम मिली कि हमने यूनियन कारभाइड के खिलाफ भारत के दस हजार से ज़ादा गाउं में बोऑ्काट केमपेर्ड किया था बहिष्कार अभियान और वो सब के सब Дस हजार गाउं आज भी ऐसे हैं जो यूनियन कारबाइट की बनाई हुई कोई वस्तों इस्तेमाल नहीं करते उन दस अजार गाहों में किसान पहले यूनियन कारबाइट का बनाया हुआ पेस्टिसाइड इस्तेमाल करते थे किसानों ने वो पेस्टिसाइड बंद किये और बहां के लोग यूनियन कारबाइट की बनाई हुई एवर रेडी बैटरी इस्तेमाल करते थे वो उन्होंने बंद किया बाद में हम लोगों ने मुंबई के शेयर मार्केट में एक कैमपेन किया था मुंबई के शेयर ब्रोकर्स ने हमें बहुत मदद किया उन्होंने यूनियन कारबाइट के बहुत सारे शेयर्स जो खरीदे हुए थे वो बेचना शुरू किया और नए शेयर्स खरीदना बंद किया उससे यूनियन कारबाइट कमपनी को काफी नुकसान हुआ और ये सब अभियान चलाते चलाते बहुत सारे धर्ब गुरुओं का भी हमें आशिरवाद मिला मदद मिली परिनाम ये हुआ कि एक दिन यूनियन कारवाइट ने भारत को छोड़ दिया सरकार में भारत यूनियन कारवाइट से नहीं छोड़वाया माने अब यूनियन कारवाइट कंपनी का अमडिका में भी कोई अस्तित्त नहीं है और अब उस कंपनी की सारी संपत्ति अमेरिका की कुछ दूसरी कंपनीों के द्वारा टेक ओवर की गई है और भारत में भी उसका कोई अस्तित्त नहीं यह सब काम करते करते मेरे मन में बहुत सारी प्रशुमों का निर्मान हुआ था उनका समाधन ढूमने के लिए मैंने कुछ अभ्यास करना शुरू किया था अध्यान करना शुरू किया था और वो अध्यान करना यह शुरू किया कि आखिरकार ये Union Carbide Company आई कैसे भारत में तो मता चला कि एक Memorandum of Understanding Sign हुआ भारत सरकार और कमपनी के बीच में तो उस M.O.U. में क्या लिखा गया वो सब दस्तावे जब मैंने देखे तो मुझे पता चला कि इसमें तो बहुत बड़ा गोटा लग हुआ क्योंकि M.O.U. में जो कुछ लिखा गया वो कुछ भी Union Carbide में भारत में कभी किया नहीं और जो M.O.U. में नहीं लिखा गया वही सब कुछ आकर उन्होंने भारत में किया तो मैंने इस बात को भारत सरकार के एक उद्योग मंतरी के सामने कहा था कि जो M.O.U. आपने लिखा साइन किया, कमपनी के साथ अगर कमपनी उसको follow नहीं कर रही है तो आपने उसके खिलाफ कोई case क्यों नहीं किया और उसके खिलाफ कोई काम क्यों नहीं किया action क्यों नहीं लिया तो वो industry minister आज भी भारत सरकार में दुर्भा किसे मिनिस्टर हैं उन्होंने मुझे बहुत मजा किया हसते हुए ये कहा था कि ये ऐसी बहुत सारी कमपनिया भारत में हैं जो MOU साइन करते समय कुछ कहती है और उसके ठीक उल्टा करती है लेकिन भारत सिरकारुन के खिलाफ कभी कोई कारिवाही नहीं करती, उसका कारण है कि उसमें पैसे का लेंदेन होता है, और ये पैसे का लेंदेन कितने बड़े पेमाने पर हो सकता है, ये जानने की जर मनें कोशश की, तो बता चला कि सिर्फ यूनिएन कारवाइड वाली केस में, चारसो असी करोण रुपए का लेंदेन हुआ सिर्फ एक कमपनी के केस में फिर मुझे लगने लगा कि अगर एक कमपनी में चारसो असी करोण का लेंदेन हुआ तो ऐसी भारत में सेकड़ों कमपनिया है उसमें कितना हुआ होगा ऐसे ऐसे विशह में मैं आगे उतरता गया बात में मुझे एक ऐसे सज्जन एक ऐसे सद्पुरुष के साथ परिचे हो गया जो बहुत बड़े इतिहास कार है और भारत पर बहुत उन्होंने अभ्यास किया है चालीस वर्षों तक भारती इतिहास का अध्यान करते रहे है उनको धरबपाल जी के नाम से पूरा भारत देश जानता है बहुत नोटेड हिस्टोरियन है एक बार जब मैं उनसे ये बात करता था तो उन्होंने का कि देखो ये जो यूनियन कारबाइट का प्राबलम है ये कोई नया नहीं है ऐसा भारत में पहले भी कई बार हुआ है जब हमारे देश की कुछ सरकारों ने विदेशी कमपनियों के साथ M.O.U. साइन किये थे तो मैंने का ये कब हुआ उन्होंने का 400 साल पहले हुआ था जब इस देश में जहांगीर नाम का एक राजा था उसने East India Company के साथ एक M.O.U. साइन किया था मैंने का मुझे वो उसकी कॉपी देखनी है कि वो जहांगीर ने East India Company के साथ जो M.O.U. साइन किया बहुत बड़ी लाइब्रेडी है उस लाइब्रेडी से मुझे East India Company और जहांगीर के बीच जो M.O.U. साइन हुआ था उसकी कॉपी मिल गई वहां पर कॉपी दो भाशाओं में उपलब्द है एक तो फारसी में लिखी हुई है और दूसरा अंग्रेजी में लिखी हुई है अंग्रेजी कॉपी जब मैंने देखी तब मुझे अन्दाजा हुआ कि जहांगीर ने तो पूरे भारत को लूटने की खुली छूट दे दिया था East India Company की सिर्फ M.O.U. साइन हुआ था East India Company को भारत में फ्री ट्रेड करने की अनुमती दी गई थी और फ्री ट्रेड का उस समय का जो definition था वो ये कि वो कुछ भी बेच सकते हैं कितना भी मुनाफ़ा कमा सकते हैं भारत से लेके जा सकते हैं जहांगीर को उसमें से कुछ टैक्स की रूप में मिल सकता है तो जब अंग्रेज यहां कुछ भी बेच सकते थे कितना भी मुनाफ़ा कमा सकते थे कितना भी यहां से लेके जा सकते थे जब उन्होंने यह सब सिलसला शुरू किया तो मेरे मन में आया कि उन्होंने कितना मुनाफ़ा कमाया कितना लेकर गए हिंदुस्तान से वो पता होना चाहिए तो फिर और आगे दस्तावेज इकटे करने शुरू किये और करते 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 12-14 साल की महनत के बाद मेरे पास 50,000 दस्तावेज इकटे हुए 50,000 डॉकुमेंट्स मैंने House of Commons Library London से India Office Library London से इकटे करके भारत के बारे में थोड़ा जानना समझना शुरू किया बाद में पता चला कि जो East India Company के साथ M.O.U. साइन हुआ था ऐसे कुछ M.O.U. कुछ French Company के साथ भी होए थे East India Company के पहले फिर पता चला कि French Company के पहले भारत के राजाओं ने कुछ Portuguese Company के साथ M.O.U. साइन किये थे भारत में 1498 में 20 मई को एक राजा ने एक Portuguese Company के साथ M.O.U. साइन किया था और वो Portuguese Company का भारत में जो प्रतिनिदी था उसका नाम था वासको डिगामा उस वासको डिगामा के साथ केरल आप जानते हैं पहले केरल मलावार की नाम से जाना जाता था मलावार में एक राजा होता था जिसका नाम था जामोरीन कालीकट उसकी राजधानी था तो उसने 1498 में 20 मई को वासको डिगामा के साथ एक M.O.U. साइन किया था और परिणाम यह हुआ उस M.O.U. ने वासको डिगामा को पूरे कालीकट को लूटने का अधिकार दिया था और वासको डिगामा ने कालीकट से लूट कर जितना सूना ले गया था उसका वरणन पूर्चुगीस डॉकुमेंट्स बताते हैं वासको डिगामा कम से कम साथ जहाज भर कर सोने की अशर्फी यहां से ले गया था एक जहाज में कम से कम छे से साथ मेटरिक टन सोना आता था ऐसे साथ जहाज भर कर लेके गया था और सिर्फ एक ही एरिया से जिसको मलावार कहते हैं पूरे भारत देश की कलपना नहीं कर सकते एक एरिया से वो लेके गया फिर दूसरी बार अगेन वासकोड़गामा आया फिर एक और M.O.U. साइन किया फिर उसके बाद वो कुछ लेके गया तो मुझे ये समझ में आने लगा कि ये भारत में बड़ी पुरानी बीमारी है थी बनाकर अपने महल में ठैराएंगे खीर पूरी खिलाएंगे और आपको लूटने का लाइसेंस भी देंगे कि आप इस देश को लूट के ले जाओ तो ये बीमारी जब इतनी जादा पुरानी है तो मैंने सोचना शुरू किया कि इसके गहरे कुछ नेहतार्थ होने चाह दिये चौदवी शताबदी में तो एक-डो-एक-डो राजा थे और एक-डो-एक-डो विदेशी कमपणिया थी जिनके साथ M.O.U. साइन होते थे अब 21.वो शताबदी के भारत के जो राजा है वह तो狂रों-घुरूरोपियन कंपनियों के साथ M.O.U. साइन कर रहे हैं और हवाई जहाज में उड़ उड़ कर जा रहे हैं उनको बुलाने के लिए कि आप आईए हमने भारत के सारे दर्वाजे कोल दिये हैं जो कुछ लूटना चाहते हैं लूट के ले जाईए जो कुछ हमारे पास बच गया है पिछले 500 साल में लूटने के बाद वो आप ले बादी में आई वो बीमारी अब बहुत गहरी हो गई है पहले ये इंडिवीज्वल लेवल पे थी अब इंस्टिउशनल हो गई है ये बीमारी पहले भारत में आप जानते हैं आजादी के पहले 565 रियासते थी तो 565 राजा थे तो एक दो राजा एक दो विदेशियों को बुलाता था अब भारत में क्या है कि सभी राज्य मिलकर एक यूनियन हो गया है और राजा पूरा का पूरा एक है प्राइम मिनिस्टर हो या दूसरा हो वो सीधे ही बुला लेता है वो पूरे भारत को लुटने का अधिकार दे देता है और दुर्भा के हमारे भारत देश का यह है कि हमारी जो साधरन जनता है साधरन जो नौग है common people जो है उनको ये सब कुछ मालूम नहीं है कि हमारे देश में किस तरह से ये सब होता है और मुझे तो इससे भी ज़्यादा दुख इस बात का होता है कि साधरन लोगों को मालूम नहीं है तो इस बार उनको छमा किया जा सकता है लेकिन भारत में ये जो पढ़ा लिखा क्लास है जिसको educated आप कह सकते हैं और आप चाहें तो उसको best quality brain कह सकते हैं दुनिया का इसको भी इन सब विश्यों में कोई रस नहीं है और कोई बहुत जादा चिंता नहीं है जो भरत बाई बार बार कहते हैं जगे हुए को कैसे जगा होगे ये जो जगा हुआ अकलास है ये ही है इसमें chartered accountant सें engineers हैं, doctor हैं, manager हैं वो सब जानते हैं कि भारत की बड़े पहमाने पे लोट हो रही है लेकिन कभी गाउं गाउं जाके लोगों को बताएं, समझाएं, बाते करें इस पे कोई प्रयास ही नहीं करते हैं और इससे कैसे जूझें और इसमें समस्या का क्या समाधन निकले उसमें भी कोशश नहीं करते अभी थोड़े दिन पहले में भारत में अब बहुत बड़ी कॉंफरेंस में गए था भारत के कई डॉकटर्स नों का एक संखठने इंडियन मेडिकल इसोसिेशन उनके कॉंफरेंस में गया था उसमें भारत देश के कई बड़े इमाने जाने डॉक्टरों के साथ बात करता था, चर्चा करता था तो उनके सामने मैंने एक प्रश्ण रखा था कि आजकल भारत में एक बीमारी बहुत हो गई है शाहिद दुनिया में भी ज़ादा हो गई है हर्टटैक बहुत ज़ादा हिर्दे भात हो रहे और कम उमर में हिर्दे भात हो रहे 35-40 साल की उमर में भी लोगों को हरटटैप हो रहे उसका समाधान के मुख में भारत में जो होता है वो क्या होता है एक सबसे पहला step है हरटटैप के समाधान में वो है एंजियोप्लास्टी एंजियोप्लास्टी में एक छोटा सा spring है जो इस्टंट के नाम पर डाला जाता है आपकी जो आर्ट्रीज हैं जहां पर कुछ थोड़ा भग ब्लॉकेज है तो उन आर्ट्रीज को थोड़ा एक्स्पेंट करने के लिए उसमें जगे जादा बनाने के लिए एक स्प्रिंग डालते हैं वो इस्प्रिंग वैसा ही होता जैसे बॉल पेंट में आपने देखा होगा वो इस्प्रिंग बनाने का खर्चा मात्र 3-3 रुपए आता है और भारत में वो 35,000 से लेकर एक लाख रुपए के बीच में बेचा जाता है मैंने इस विशह पर बहुत सारे सर्जन्स लोग जो रोज एंजियो प्लास्की के चार-पांच ऑपरेशन करते हैं उनके साथ बात किया कि ये जो इस्प्रिंग आप डालते हैं इसकी कॉस्ट और प्रड़क्शन 3 रुपए सबा 3 रुपए हाँ हाँ बिल्कुल सही है इतनी ही है फिर ये 35,000 से लेके एक लाक रुपए में डाली जाती है आपको लगता नहीं ये भारत के लूट हो रही है तो कहते हैं हाँ लगता है लूट हो रही है तो ये कहते हैं आप करो मैंने का मैं तो सर्जन नहीं है मैं तो डॉक्टर नहीं है आप तो डॉक्टर है आप तो सर्जन है आपको तो सरकार में एक उंची डिगरी देकर आपके उपर लाकों रुपए खर्च करके जिम्मेदारी के लिए बनाया है आपका तो पहला करतवे और धर्म है तो नुने का कि हाँ बात तो सही है येकिन अंत मैं एक नधीमे से कहा कि ये जो 35 जार से एक लाग के बीच में ये बिकता है स्टंड इसमें कुछ कमिशन हमारा भी है तो हम चुप बैठे ये बात जब मैंने भारत के राश्रुपती महोदे तक पहुचाई जिनका नाम है डॉक्टर अब्दुलकराम और मैंने उनसे कहा कि आप तो डियार डियो में बड़े पदपर काम कर चुके हैं और आप इस देश के बहुत सिंसियर साइन्टिस्ट की माने जाते हैं जो सच में बहुत सिंसियर हैं सिर्फ अपने लिए नहीं सोचते हैं और के लिए भी सोचते हैं आप इसमें कुछ प्रयास करें तब उन्होंने एक लंभा पत्र मुझे बेज़ दिया और कहा कि मैंने DRBO में रहते हुए प्रयास किया था और ये जो इस्टेंट भारत में बाहर से आता है अमेरिका से बेसिकली आता है 35,000 से 1,000,000 रुपए के बीच में इसको डॉक्टर अब्दुल कलाम के प्रयासों से 10 रुपए में तयार किया गया था लेकिन भारत सरकार ने उस समय डॉक्टर कलाम का साथ नहीं दिया अम्वी की कमपनी का साथ दिया तो आज तक वो योजना कार्यानवाइद नहीं हो पाई ये डॉक्टर अब्दुल कलाम में मुझे लिखके भेजा तो मैंने का जिस समय आप साइंटिस्ट है तब भारत सरकार ने आपको मदद नहीं किया ठीक है समझ में आता अब तो आप भारत सरकार के मुखिया है अब तो आप प्रेसिडेंट है अब तो आपके लिए बहुत आसान है ये सब करना तो उन्होंने का अब और मुश्किल है पहले जादा आसान था अब और मुश्किल है अब क्या है अब मैं प्रोटोकोल से इतना घिरा हुआ हूँ चारो तरफ से कि अब तो मेरी जिन्दगी की सारी आजादी खतम हो गई है और उन्होंने दुख से कहा कि अगर मेरी बहन राश्रुबती भवन में मुझे राखी बादने के लिए आए तो उसके लिए होम सेक्रेटरी से परमीशन लेना पड़ता है होम मिनिस्ट्री से पर्मिशन लेना पड़ता है अगर होम मिनिस्ट्री को मेरी बहन पर डाउट हो जाए तो वो पर्मिशन भी नहीं देता है और वो बिना राखी मादे चली जाती है उन्होंने कहा कि अब तो मैं बिल्कुल कुछ नहीं कर सकता पहले तो थोड़ा बहुत कर सकता था अब तो कुछ नहीं कर सकता मैंने कहा आप कम से कम सरकार को सजेशन दे सकते हैं सुझाओ दे सकते हैं तो मैंने तो ऐसे ऐसे सुझाओ सरकार को दिये हैं जिनको सरकार ने फाड़ कर रद्दी की टोपरी में फेग दिया है आप जानते हैं डॉक्टर अब्दुलकलाम ने बहुत सीरियस सजेशन दिया था कि बारत की राजनेतिक पार्टियों के उपर इस बात की पाबंदी होनी चाहिए कि वो क्रिमिनल्स को टिकट ना दे और आप जानते हैं इस पर सुप्रीम कोट का जज्जमेंट है सुप्रीम कोट ने जज्जमेंट दिया था कि बारत में कोई भी क्रिमिनल को राजनेतिक पार्टियों दर टिकट दे तो इस राजनेतिक पार्टियों की माननेता रद्ध होने चाहिए सुप्रीम कोट के इस जज्जमेंट को भारत की सरकार लागू करने के मन में नहीं थी और भारत सरकार ने उलट कर कहा कि सुप्रीम कोट कौन होता है हमको ये कहने वाला हम संसद में कानून पलट देगे ने सुप्रीम कोट का ये जजमेंट की निश्प्रमावी हो गया और वो अज तक लागू नहीं ह included डॉक्टर कलाम को इसका बहुत धक्का लगा है और आज तक वो उस धक्के से उबर नहीं पाए उन्होंने का कि मैंने तो एक कोशिश की थी भारत के हित में कुछ अच्छा हो जाए लेकिन ये राजनितिक पार्टियों का ऐसा समूग जो यहां बैठ गया है ये तो कुछ करने नहीं देता है और उन्होंने व्यक्तिवत बाचीत में ये स्विकार किया है कि अब भारत में कुछ अच्छा होगा तो जमीन से कोई revolution हो तो संभव है दिल्ली वैट कर कुछ नहीं हो सकता वो भी इस निशकर्ष पर पहुँच चुके है ऐसी गंबीर समस्या में हमारा देश है या कहें तो बहुत गंबीर बीमारी में हमारा देश पसाए इस बीमारी की जड़े कहा है वो जानने की कोशिश में पुछले कुछ वर्षों से करता रहा और इस बीमारी की जड़ों को जानने की कोशिश में मैंने आप से कहा कि कुछ डॉकुमेंट्स मैंने जो इकट्टे की उन documents को मैंने जब देखना शुरू किया तो मेरे मन में पहले प्रशन यह आता था कि ये बीमारी कितनी पुरानी है 50 साल पुरानी है 100 साल पुरानी है 1500 साल पुरानी है उदारन के लिए corruption का एक बहुत बड़ा problem है हमारे देश में ये corruption कितना पुराना है 50 साल, 100 साल, 1500 साल, 500 साल, 1000 साल या bureaucracy का problem है ये bureaucracy का problem कितना पुराना है 50 साल, 100 साल, 200 साल ये सब प्रशन मेरे मन में आते थे और इन प्रशनों को समझने के लिए फिर मैं ये प्रशन मन में आते थे कि ये गरीबी बेरोजगारी का प्रशन है ये कितनी पुरानी है भारत की समस्या तो इस विशय को ज़्यादा माइक्रो लेवल पे जानने की कोशिश में मैं ये दस्तावेज इकटे करता गया लेकिन जब डॉकुमेंट्स मैंने इकटे कर लिये और उनका अभ्यास किया तो पिक्चर बिल्कुल कोई दूसरा निकला और पिक्चर ये निकला कि ये जो बीमारियां आज हमारे देश में आपको दिखाई देती है इन मैंसे 90% बीमारियां मात्र 1.500-200 साल पुरानी है बहुत अधिक तो 300 साल पुरानी है और कुछ दस परतिशब बीमारियां ऐसी है जो 500-700 साल पुरा नहीं मानि हजार साल पहले के भारत को जब मैं देखता हूँ दस्तावेजों में तो वो ऐसा भारत बिखाई देता है जिसमें बीमारियां बहुती कम है या तो ना के बराबर है और ये 1000 साल पहले का जो भारत है इसी को हमारे इतिहास में भारत का सोण युक के नाम से जाने जाता रहा है गोल्डन पीरियट जो भारत का है तो ये जो गोल्डन पीरियट है उसमें बीमारियां बिल्कुल नाके बरावने माने गरीब यू नहीं है, विरुज़दारी नहीं है ब्रश्टाचार नहीं है, भाहिवती जबाद नहीं है ये कास्टिजर उतना नहीं है ये सब इतना नहीं है थोड़े थोड़े प्राब्लम है वो राजाओं के हैं और उनको solve करने के लिए सिस्टम बने हो लेकिन ये बीमारियां जादा शुरू होई हैं दसवी ग्यारवी शताब्दी से दसवी ग्यारवी शताब्दी में भारत में विदेशी हमले बहुत शुरू होए हैं आप सब जानते हैं कि हास में थोड़ा बहुत आपने पढ़ा होगा दसवी ग्यारवी शताब्दी में जब विदेशी हमले शुरू होए हैं तब भारत में ये थोड़ी थोड़ी बीमारियां आने लगी हैं और विदेशी हमले में सबसे खराब क्या होता है कि आपकी संपत्ती लूटी जाती है सबसे कहले तो आप संपत्ती से वंचित होना शुरू होते हैं समरुद्धी आपकी कम होने लगती है और जब समरुद्धी कम होने लगती है कुछ आर्थिक समस्याएं वहां से पैदा होने लगते भारत की लूट करने के लिए जो विदेशी लोग आये हैं इन लोगों ने किस लेवल पे लूट किया होगा इस देश का इसका वरनन अगर आप चाहें तो दस्तारोजों में मैं आपको दिखा सकता हूँ इस वाक्यान के बाद आप में से किसी को भी रूची हो तो आप थोड़ी देर के लिए बैठे मैं इस बार डॉकुमेंट्स मेरे साथ सीबी पर लेके आया हूँ लास्ट टाइम आया था तो सिर्फ बात किया था इस बार डॉकुमेंट्स मेरे साथ लेके आया हूँ जिनको भी इंट्रेस्ट हो वो डॉकुमेंट्स यहां देख सकते हैं और ज्यादा इंट्रेस्ट हो तो CD आपको दे सकता हूँ आप कॉपी कर सकते हैं, कॉपी करके दूसरों को दे सकते हैं मैंने थोड़ी मेहनत की है, लेकिन जब आ गए हैं, तो ये देश की संपत्ती मानता हूँ, ये मेरी संपत्ती नहीं है, क्योंकि इन दस्तावेजों को एकटा करने में भारतवासियों ने बड़ी मदद की हैं, खासकर लंदन में रहने वाले जो भारतवासियों हैं, उनकी बि की मदद से संभव हुआ है जो लंदन में रहते हैं और बहुत देश भक्ती से भरे हुए और वो कहते हैं मुझे कि हम खून के आसूर होते हैं यहां लंदन में बैठ कर कभी भी दिल में जब देश का ख्याल आता है तो खून के आसूर होते हैं अब भी हमें खुशी इस बात क कि तुमारे जैसे जवान आदमी ने काम करना तो सुविकार किया शुरू करना तो तो वह मदद किया तो उनकी मदद से यह सब आए और इसमें ऐसे लोगों ने मदद किया जो भारतवासी है और पार्लिमेंट में MP है आप जानते हैं कई बार उनका नाम लेके मैं नहीं कहना च चला दसवी ग्यारवी शताबदी में भारत की जब लूट शुरू हुई विदेश्यों के द्वारा तो ये लूट बहुत छोटे पहमाने पर नहीं है बहुत बड़े पहमाने पर हैं कम से कम जो लुटेरे यहां आए और जो कुछ संपत्ति लेकर गए उनका वरणन अगर पर जो लूटा हुआ मालिक अठा कर लिया जाए तो सोना ही इतना निकलता है कि भारत के एक एक गाउं की सड़क सोने से बन सकती आज़ इतना सोना लूट कर बुले जैसे उधारण के लिए मुहम्मद बिन कासिम गुजरात आता है और अकेले गुजरात में तीन महीने के अ हानी तो आप सब जानते हैं दसवी और ग्यारवी शताब्दी के बीच में और आप जानते हैं कि सोनात मंदिर एक बार नहीं 17 बार लूटा है हर साल लूटा है और एक-एक साल में जो संपत्ती वहां से गई है उस संपत्ती को 17 साल लगातर जोड़ दिया जाए तो सौराश के एक-एक गाउं की सडक सोने से बन जाए इतना लूटा है सोनात के मंदिर और सोनात के मंदिर को लूटने वाला महमूद गजनवी अपने लिखी कोई एक छोटी सी डाइरी में जो फार्सी भाशा में उपलब्द है जिसका हमने हिंदी और अंग्रेजी भाशांतर कराया उसमें वो कह रहा है कि मैं अगर 50 साल भी जिन्दा रहू तो इस एक मंदिर को ही लूटना ही के लिए समय काफी नहीं पड़ेगा आप जानते हैं कि वो एक बार नहीं दो बार आया दो बार नहीं तीन बार आया तीन बार नहीं सत्रे बार आया अठारवी बार मर गया नहीं तो फिर आने वाला था तो वो कह रहा है कि अगर मैं पचास साल और जिंदा रहूं तो इस एक मंदर को लूटने के लिए समय कम पड़ेगा नहीं उस एक ही मंदर में इतनी संपत्ति है जिसको लूटने के लिए किसी एक व्यक्ति को सत्रे बाराना करता है और ये सोगनात का मंदर तो एक कहानी है ऐसे हिंदोस्तान में हजारों मंदर हैं मठ हैं जो लूटे गए हैं जिनकी संपत्ती भारत से बाहर गई है और ये कहानी शुरू होती है दस्वी यार्वी शताफदी से और ये अंत होती है पंदर अगस तुनीस सो सैटालीस को इस पूरे पीरिड में जो भारत की लूट हुई है उनमें जो मुख्य लूटेरे भारत में आए हैं दुर भागे से उन सब को भारत के इतिहास में heroes के रूप में पढ़ाया जा रहा है हमारे देश के इतिहास में वो सब great heroes के नाम से पढ़ाया जाते हैं उदारण के लिए जामुरीन के राजी को लूटने वाला वास्को डिगामा भारत के इतिहास में महान नाविक था बहुत बहादूर था एसना पढ़ाया जाता है और वास्को डिगामा के बारे में जो दस्तावेग मुझे मिलेगा वो ये बताते हैं कि ना तो वास्को डिगामा नाविक था ना ही बहादूर था वो लिस्बन की गलियों में घुमने वाला टपोरी था जो उसका लाइफ जिन्हों ने लिखा है पुर्टगाली इतिहास कारों ने वास्को डिगामा के बारे में जो कुछ लिखा है वो लिखा हुआ दुनिया में उपलब्द है वास्को डिगामा पे दो किताबे लिखी गई है पोर्चुगीज में जिनका English translation भी आ चुका है वो दस्तावेज बताते हैं कि वो टपोरी था टपोरी एक शब्द मराठी का बंबई में बहुत इस्तेमाल किया जाता टपोरी का माने आवारा लड़का जिसको कोई काम नहीं है कोई धाम नहीं है बस इदर गुमना उदर गुमना कभी इदर कभी उदर बिना किसी काम के गुमने वाला और कभी भी किसी का छोटा मोटा जेब काट लिया परस निकाल लिया किसी से कुछ ही लिया ये टपोरी वो टपोरी व्यक्ति था जिसको पूर्चुगीज गवर्मेंट ने भारत जाने के लिए एक चिठी दे दिया कि ये तुमारा अधिकार पत्र है तुम जाओ और भारत के हिस्से को भूप के ले आओ जो कुछ लाओगे उसमें से इतना परसेंट हमें दे देना इतना परसेंट चर्च को दे देना बाकी बचा हुआ अपने लोगों में बांट लेना बागाई दा अधिकार पत्र उसको दिया गया चार्टर जिसको कहा जाता है वो उसको लेके आया है और वो खुद लिख रहा है वासको डिगामा कि मुझे नाव चलाना नहीं आता और भारत के इतिहास के विद्यारती पढ़ रहे हैं कि वो बहुत महान सेलर था उसको नाव चलाना नहीं आता वो कहता है कि मेरे कभी जिन्दगी में नाव नहीं चलाई और वो कहता है मुझे बहुत दरलगता है समुद्र यात्रा करने में क्योंकि कभी भी नाव डूब जाती है तो नाव कौन चलाता था वासको डिगामा की वासको डिगामा की नाव एक गुजराती भाई चलाता था जो उसने नौकर रख्ठा हूँ था और वो गुजराती भाई जो था वो कच्छ का था कच्छ में मांडवी नाम का एक गाउं है उस मांडवी का रहने वाला एक नाविक वास्को डिगामा के यहां नौकरी करता था वो नाव लेके आया था क्योंकि मांडवी का रहने वाला एक अच्छी नागरे वास्को डिगामा की नाव लेके भारत आया था क्यों क्यों प्रश्ण उठता क्यों इसलिए कि गुजराती लोग सबसे ज़्यादा व्यापार करने के लिए परदेश जाते थे भारत देश में सबसे ज़्यादा विदेश व्यापार करने वाला अगर कोई एक राज्य माना जाए तो वो गुजरात है दूसरा विदेश व्यापार करने वाला अगर कोई सेकंड केटिगरी का राज्य है तो वो राजिस्थानी और गुजराती समाज के लोग सबसे ज़् विधिश व्यापार में थे। आजसे कि हजारे शनी, 1500 साल से. भारत का विधिश व्यापार बहुत पुरान है। कुछ देशों ने आज एक्सपोर्ट करना शुरू किया, हम बहुत साल से एक्सपोर्ट करते रहे। और गुजरात एरिया से सबसे ज़ादा व्यापारी विदेश जाते थे, व्यापार करने के लिए, वो अपने साथ जो नाविकों को लेके जाते थे, उनमें से एक नाविक था। और वो नाविक गल्दी से एक बार पुर्टगाल पहुंच गया तो उसको पकड़ के बंग किया था सरकार ने उसको वासको डिगामा के साथ बेज दिया था और वो उसकी नाव लेकर आया था उसको सारे रास्ते मालूम थे भारत आने के वासको डिगामा को कुछ नहीं मालू था कि मेरे पास सबसे बड़ा जहाज या पूर्दगाल का क्योंकि वो पूर्दगाल सरकार का जहाज था लेकिन उसने का कि जब मैं भारत आ गया तो मैंने देखा मुझसे भी 20-20 गुने बड़े जहाज बारत में पहले से है और वो कहरा है कि जहाज बनाने में भारत के नाग उसला गाल उद्ट-ईख जहाज बनाने में यहां तो यहां आ गया इसकी वज़े से माने वो गुजराती नागरी को उसको ले आया और लूट के जो ले गया है वासको डिगामा भी एक बार नहीं आया भारत में बार बार आया है और बार बार यहां से लूट के ले गया है और वासको डिगामा जैसे बहुत सारे हैं दूबले आया एक franx s.a है वो यहां से लोट के ले गया है दूबले जब यहां आया है तो उसकी jayb में मुश्किल से 50 फ्रेंग है franx की currency फ्रेंग 50, मुश्किल से और जब वो यहां से गया है तो उसने count किया है उसके पास सोने के रूप में, चांदी के रूप में, हीरेज भारत के रूप में कम से कम 10 लाख फ्रेंग की संपत्ती है जब वो यहां से तयार है एक डूपले और डूपले जैसे भारत में 50 से ज़्यादा फ्रेंच आफिसर्स आए हैं और वो लूट के ले गए है इस देश को यह फ्रांसीसियों की लूट मारी जब बंद हुई है उसके बाद यह अंग्रेजों की लूट मारी शुरू हुई है इस देश में पुर्दगालियों की फिर फ्रांसीसियों की फिर अंग्रेजों की लूट मारी करने वाले जो बड़े अंग्रेज अधिकारी इस देश में आये जिनना सबसे आदा इस देश को लूटा उसमें है रॉबर्ट क्लाइब और रॉबर्ट क्लाइब का बयान मेरे पास है साड़े तीन गंटे का उसका स्टेटमेंट है जो ब्रिटिश पारलेमेंट के सामने उसने दिया है जब वो यहां आया है तो इस्ट इंडिया कंपनी के कलर्ग की हैसियत से आया और कलर्ग की हैसियत से उसकी साल की पगार 50 ब्रिटिश पाउंड की है साल की पगार 50 ब्रिटिश पाउंड की है और साल की पगार 50 पाउंड की क्लर्क की हैसियत से जब यहां आता है रॉबर्ट क्लाइब तो बाद में उस रॉबर्ट क्लाइब को जिम्मेदारी दी गई है अंग्रेज सेना के सेनापती की और सिनापती की जिम्मेदारी के बाद वो सिराजुत दौला के साथ युद लड़ता है युद में दोका होता है सिराजुत दौला को मीर जाफर से दोस्ती करके वो सिराजुत दौला के खिलाब बढ़काता है और सिराजुत दौला की हत्या कराता है और उसके बाद जो बंगाल का नवाप बनकर इंग्लेंड जाता है और उस इंग्लेंड की पारलिमेंट में साड़े तीन गंटे का भाशन देता है और उससे पूछा जाता है कि तुमने भारत से क्या-क्या लाया है तो वो कहता है कि मैं भारत से जो संपत्ती लाया हूँ वो कम से कम एक करोण ब्रिटिश पाउंड के बराबर है पहली बार में जब वो गया है ऐसा आप चाहे जानते हैं कि ये साधारण सा क्लर्क इस्ट इंडिया कंपनी का साधारण सा क्लर्क रोवर्ड क्लाइब जब भारत से वापस गया है पहले ही बार में तो उसने इतनी संपत्ती बनाई है कि एक पुरा दूइब खरीद लिया उसने पुरा का पुरा दूइब और इतनी संपत्ती वो यहां से लेके गया कि उसने उसका म्यूजियम बनाया और Clive का म्यूजियम आज भी है आप चाहें तो कभी जाके देखाएं मैं देखाया हूँ Clive के म्यूजियम में आज भी वो सारे भारत के बेश कीमती हीरे, जवाहरात, सोने, चांदी के बहुत सारे सामन बढ़े पड़े हैं जिनको कभी-कभी निलाम किया जाता है, थोड़े दिन पहले एक निलामी हुई थी, Clive के परिवार के लोगों ने एक कप और एक प्लेट को निलाम किया था, जो एक कप और एक प्लेट सोने का 47,000 ब्रिटिश काउंग में निलाम हुआ, अभी थोड़े दिन पहले और उसी Clive के खजाने मेंसे, हमारे देश के एक व्यक्ति विजय मालिया ने एक तलवार लाई, वो रोबर्ट क्लाइब तो नहीं, जब टीपू सुल्तान के खिलाफ अंग्रेजों ने युद्ध लड़ा, तो टीपू सुल्तान की संपत्ति नोट के अंग्रेज ले गए, तो उस संपत्ति में एक तलवार भी थी सोमे की, वो तलवार अभी विजय मालिया लेके आए, नीला में, हजारों पॉंट की है, और एक बार एक ब्रिटिश म्यूजियम, अलबार्ट हाल म्यूजियम जो लंडन का है, उसके क्यूरेटर को मैंने एक प्रश्ण पूछा था, कि बाई ये जो म्यूजियम है, इंग्लेंड के और पूरे ब्रिटेन के, इन म्यूजियम में जो संपत्ति है, उसमें सबसे ज़्यादा कहां की है, तो मैंने का ये वापस दे दो हमको, तो अगर ये वापस दे देंगे, तो भारत सोने के चुड़िया हो सकता है, और हम सब स वित्यमंतुरी ने की थी, सीडी देशमुक ने, जो पंडित नहरुज देश के प्राइम मिनिस्टर थे, तो सीडी देशमुक उनके फाइनस मिनिस्टर हुआ करते थे, इस पे चर्चा हुई थी, और बात यहां तक आई थी कि इसको वापस लाने के लिए क्या किया जाए, लेकिन बात में वो आइडिया ड्रॉप कर दिया गया, कारण क्या था, संसत में रिकॉर्ड से इस बात के, हमारी संसत में बात यह आई कि अंग्रेज इससे नाराज हो जाएगे, और हमें उन्हें नाराज नहीं करना, तो वो नाराज हो जाएगे, हम उनसे वापस संपत्य तो अपनी वापस नहीं मांगी, अंग्रेजों से भीग मांना शुरू कर दिया कर्टोडा लेकि, कर्ज के रहे, और वो कर्ज बढ़ते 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 आज इतना हो गया है कि भारत की सरकार उस कर्जे का ब्याज भरने के ये कर्ज ले रहे, अगर वो ही संपत्य हम वापस ले आते, तो हम भारत को फिर से सोने की चुड़िया बना सकती थे, क्योंकि एक रॉबर्ट क्लाइब का अंदाजा आप लगाए, एक कर्लो पॉंड की संपत्य वो ले जाता है, और रॉबर्ट क्लाइब जैसे भारत में पचास हजार अंग्रेज उफिसर आये, त वीमारी है, गरीबी का, भुख मरी का, बेरोच गारी का, क्योंकि जब समाज बहुत बड़े पैमाने पर लूटा जाता है, तो उसकी समरुद्धी में कमी आती है, तो उसके उद्द्योध, उसका व्यापर, उसकी सारी व्यवस्थाईं करब़ाना शुरू हो जाती है, इसक कुछ भी था संपत्ति के नाम पर में और ये संपत्ति जो हमारी चली गई, लूट में, ये आई कहां से हमारे पास, इस पर मैंने थोड़ा अभ्यास करना शुरू किया, कि इतना सोना, चांदी, हीरे, जवाराद भारत में तो होते नहीं, भारत में तो सोना पैदा करने का क का कि हुआ नहीं, अभी थोड़े दिन पहले करनाटक में ख़दान Stitch सोने की कोलार में होि थोड़े दिन में बंद हो गई, वहां लूट में नहीं चांदी भी भारत में बहुत नहीं आती है जमीन के नीचे न जादा सोना है न जादा चांदी हीरे जवारत की खदाने भी बहुत थोड़े एरिया में मद्धिप्रदेश में पंदा नाम का एक जिला है वहाँ पे थोड़ा बहुत हीरा निकलता है अन्यदा तो जादा नहीं दुनिया में सबसे जादा सुना चांडी हीरा जवारा तो यह अफरी के देशों के पास है या तो थोड़ा बहुत है तो लेटिन अमरी की देशों के पास है या थोड़ा बहुत है तो एशिया है देशों के पास हमारे पास तो है नहीं जमीन के नीचे तो इतना सोना चांदी हमारे पास आया कहां से जो विदेशी इतना सब लूट के ले गए तो पता चला कि हम भी गया हो, किसी को लूट के लाया हो, या राम चन्र जी कभी चले गए हो चक्र वर्ती समराट बनने के लिए दूसरों को लूट के लाने के लिए हो सकता है भारत में कभी ऐसा हो गया हो कभी, तो इस विषय पर जब मैंने दस्तावेज ढूडना शुरू किया तो आज तक 12-15 साल की मेहनत तो मैं कर चुका हूँ एक भी ऐसा दस्तावेज नहीं मिला जब भारत का कोई राजा किसी पोडोसी को नूटने के लिए कभी गया हो हाँ दस्तावेज इस बात के जरूर मिले हैं कि भारत के बहुत सारे आजा पोडोसियों को संदेश देने चले गए घर्म की बात कहने गए संस्कृती की बात कहने गए सब्विता की बात कहने गए प्रेम मुहबत शांते की बात कहने गए लेकिन लुक्तियों के लिए तो भारत का कोई राजा फस्त गया नहीं, ये दस्तावेज तो दुनिया वर में कहीं नहीं, गए नहीं तो दस्तावेज कहां से आएगे, तो फिर मैंने सोचा कि फिर ये आया कहां से हमारे समाज में इतना धन, इतनी संपत्ति, इतना विभव, क्योंकि कोई समाज मंदिर सोने के बनाना शुरू करे, तो ये तो तभी सबब है जब उस समाज में सरकलस सोना हो हमारे भारत में आपने सुना है सोने के मंदिर है सोन मंदिर अमरत सरका तो शायद आपने देखा भी हो रहा अमरत सरका सोन मंदिर तो एक है ऐसे हजार से ज़्यादा मंदिर आज भी है जहां किवार सोने के गिवारों में चांदी जड़ी हुए हीरे जवारा आज भी लगे हुए इतनी लोट के बाद भी बचा हुआ है तो कोई समाज सोने के मदर कब बनाएगा जब समाज में इतना जादा सोना हो जो जरूरत से बहुत अधिर हो खुद इस्तेमाल करते करते हम परिशान हो जाएं बच जाए तो सोने का फिर मंदर मने का इतना जादा सोना हमारे समाज में कैसे आया सोनी की चाहिए नाम कैसे पड़ा इस देश का इस विशर पर जब मैंने खोजना शुरू कि तो कता चला कि यह सारा का सारा सोना हमने वियापार किया उसरे देशों से तो वियापार किया की चीज़ों का वियापार किया तो अब तक हमने सुना हैं बात भी हम करते रहे हैं कि कुछ हमारे मसाले हम बेचने के लिए जाते थे इस्पाइसिस यह हमने सुना है शाहिद यहास में पड़ा भी है मेरे मन में यह संतोश नहीं होता था कि खाली मसाले बेचके सोना कमा के लाते थे यह कैसे होने हैं क्योंकि मसाले का वियाँ पार इतना बड़ा दुनिया में कब से होने लगा था मसाला खाना अरब देशों ने थोड़ा अरब देशों की जो जनता है वो थोड़े मसाले खाती है और थोड़ा बहुत लैटिन अमेरिका में वो भी बहुत थोड़ा इलागा योरोप में तो कोई मसाला वसाला नहीं काता तो क्या इतना मसाला हमने बेच लिया कि इसमें सो सोना चांदी हीरे जवारत इकटे हो गए सारे तो पता चला कि हम सिर्फ मसाला ही नहीं बेचते थे हम बहुत कुछ और दूसरा भी बेचते थे जब दस्तावेज मनें एकटे करना शुरू किया तो पता चला मसाला जितना हम बेचते थे उससे कई गुना ज़्यादा स्टील बेचते थे लिनिया के दुश्रू के स्टील बनाना भारत में ग्यारवी शताबदी से चालू है ग्यारवी शताबदी से स्टील बनाना चालू है और ग्यारवी शताबदी के पहले भारत में स्टील बनता रहा अनौर्गनाईज तरीके से इस में थोड़ा फरक करूँ और अनौर्गनाईज माने क्या ग्यारवी शतापदी से भारत के बहुत सारी कारीगरों द्वारा मिलकर छोटे-छोटे production units भारत में 10,000 से ज़्यादा इस्थानों पर है ग्यारवी शतापदी के पहले individual production units एक घर में एक परिवार के 50-60 लोग पहले आप जानते हैं combined family थी भारत में निकुलियर family तो अभी आई है हिंदुस्तान में जब से अमरीका और यूरोप का असर ज़्यादा हुआ उसके पहले तो भारत में combined family है समयुक तो परिवार है तो एक परिवार में 20, 25, 30, 50, 60 लोग है वो मिलकर कई परिवार हैं जो लोहा बनाते हैं इस्टील बनाते हैं और लोहे की कई qualities बनाते हैं दस्तावेज जो मिले हैं मुझे वो दस्तावेज ये बताते हैं कि भारत में लोहे का उत्पादन बहुत वर्षों तक दुनिया में सबसे अधिक होता था और हिंदुस्तान का लोहा दुनिया के सभी देशों में जाता था और हिंदुस्तानी लोहे से ही दुनिया के तमाम देशों में कमपनिया पानी के जहाज बनाती थी जिससे वो व्यापार करने के लिए जगे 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 जाती हमारे दिश में जब से production units थे steel बनाने वाले up to 1840 और 1840 हमारा कोई अच्छा समय नहीं बहुत गिरा हुआ समय है जब 800 साल हम लुटते रहें तब तब इतने production units बचे हैं तो जब हमारा golden period रहा हो तो कितना रहा हो और जो quantity का लोहा iron, steel जो भी कही हम बनाते थे उसके बारे में आपने कई बार सुना होगा चाहें तो प्रमान भी देख सकते हैं कोई इस quality का होता था कि उसमें जंग ना मात्र भी नहीं होता था सेक्रों सेक्रों साल बुलो हाँ खुले में पड़ा रहे, आरिश भी होती रहे दूप भी गिरती रहे, हवाएं भी आती रहे तो भी उसमें जंग ना लगे, रस्ट ना लगे अभी तद्काल देखना हो तो दिल्ली चले जाएए, महरौली नाम का गाउं है, वहाँ पर लौ इस्तम्भ देख लीजे हाउस फॉमंस में, बाद में भारत भी आया है और इंडियन आर्मी का बहुत समय तक करनर रंक पे ऑफीसर राबाद में कमांडर बना और कई के, वह हीत की लिखी हुई एक पुस्तक है वो बहुत साल तक मिलती नहीं थी, आउट आफ प्रिंट और मुझे लगता है वो जान पुछ के किया है उसमें उसने इंडियन स्टील इंडस्ट्री का पूरा का कूरा वरणन किया है हीत जो है तीस साल भारत में रहा है तीस साल भारत में अनेक अनेक राज्यों में, अनेक अनेक पदों पर उसने नौकरी की है अपनी नौकरी के दोरान उसको इस्तील भाने में थोड़ा रस है ही तो वो लिख रहा है और उसकी किताब पहले लंदन में चपी लिए आउट ओफ प्रिंट हो गई भारत सरकार ने कभी इंट्रेस नहीं लिए उसकी किताब कुरी प्रिंट करने का वो यह ऐसे ही एक विक्ति है जो मेरे इन सब काम से प्रभावित है लंदन से कहीं से डोरान के बेज या वो हीथ की किताब में हीथ कह रहा है कि हमने देए साल विटिश पार्लेमेंट में भारत के लोहे की क्वालिटी पर चर्चाई है और वो क्वालिटी दुनिया में बेजोड कोई ऐसा लोहा नहीं को राज़ा को विथ है जो कुछ खम यहां इंग्लेंट बनाते हैं वह सब कुछ हमने बहारत से ही सीखा है बास्ट फर्स अग्रेज होने भारत से सीखा लोहे के लिए ब्लरा सब जाते सब से हीं हिस्सा हता है जहां पर लोहे का पूख्राया जाता है तो गलाएं के बादी फिरागी की प्रकुरिया शुरू थी और वो कहता है कि जो इंडिया पास्ट फर्मिस है इसमें पंद्रे सो डिग्री सेंटीग्रेट टेशर बहुत असानी से आ जाता है इस क्वालिटी की ब्लास्ट फर्मिस इतने हंगे हैं कि एक गाउं दूसरे गाउं बेलगाडी पर रख बना है उस एक्षोट कर दें तो सोना लाते हैं यह है अगर जरू जाएगा फ्रांस में इस्थाने लुव रहे हैं लुव मुजियम बना है लुव मुजियम में पूरा हिंदुस्तानी लुव इस्थान में रहे हैं नुज चर्च में बेली को अर्थ करने के लिए नुज भड़के उसको अर्थ करने के लिए भॉड डल गई है हो हिंदुस्तानी लुव की नवह दिवा आम जानते हैं हिंदुस्तान नी भॉद खा रहे हैं पत्रों को लोह दोडे की हैं अपको दिखाई देगा शुवाजी के सारे किल्डे देख के आई आपको बहां दिखाई देगा पत्थरों को एक दूसरे से जोड़ने के लिए चूना तो लगता ही था चूने के साथ लोहे के क्लैम्प लगते थे तो वो नौतरदाम के चूर्च में सारे के सारे लोहे के कलैम्प भारत के गए है और चूर्च के रिकॉर्ड्स में ये बात लिखी गई है और यहां तक लेखा हुआ है कि इस चूर्च को बनाने वाली कारीगर भी भारत से आए क्योंकि उस समय उनके हाँ इतने अच्छी कारीगरी का काम करने वाले कारीगर नहीं थे तो हम सिर्फ लोहा ही नहीं बेच रहे हैं हम इसका माने बिल्डिंग बनाने में भी हमारी महारत रही है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में भारत बहुत आदि रहा है और भारत की कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का अगर आप वरणन देखना चाहें तो इस पे एक नहीं अब तो बीसियों किताबे हैं हिंदुस्तान में उस क्वालिटी का कंस्ट्रक्शन होता रहा है जो कोई सूचना भी आज संबव नहीं है आप कभी राजिस्थान आईए राजिस्थान के किले देखिए चैपुर के पास एक आमेर नाम का छोटा सा इस्थान है आमेर का किला आप देखेंगे तो वहां की छट को देखिए रूफ को देखिए बहुत लंबी लंबी रूफ बिना किसी सपोर्ट के खड़ी हुई है ना कोई बीम है ना कोई पिलर है अभी भी जीवित है और ये आमेर रूफ दुनिया में इतनी पॉपुलर हुई है कि सबी जितने बड़े आर्किटेक्ट के इंस्टिट्ट है पूरी दुनिया में वो सब आमेर रूफ पढ़ाते हैं अपने विद्यारति भारत को छोड़ कर मैंने फ्रांस में देखा, जर्मनी में देखा, बेंदमार्क में देखा, नीदरलेंड में देखा उनके जो आर्किटेक्ट के बड़े इंस्टिट्ट्स हैं, वो आमेर रूफ पढ़ते हैं अपने इस्टूरिंट्स को भारत की यूनीकनेस है, भारत में नहीं है, उसमें चर्चा भी नहीं होती है हमारे यहां बस इतना ही है, कि आमेर का खिला देखने जाईए तो वो जो गाइड है न, वो एक वाक्य में आदे मिनट में आपको यह कह देगा, यह ऐसे है उसके आगे कुछ बात करो तो उसको भी नहीं बात करो, कि भाई यह कैसे अजूबा है आप कलबना कर सकते हैं, सौ मीटर लंबा और सौ मीटर चोड़ा एक हॉल है और उसमें नहीं कोई पिलर है और नहीं कोई बीम कोई सपोर्ट नहीं, कैसे बना है और आज कर नहीं है 800 साल पुरान 900 साल पुरान मा 1000 साल पुरान दुनिया में आज कोई कलब ना कर सकता है 100 मीटर लंबा 100 मीटर चोडा हॉल बिना किसी पिलर की और बिना किसी बीन के बना के दिखा देके हूँ मैंने तो बहुत सारे टेक्निक रही है जो दुनिया भर में हमने दी और बहुत सारे देशों ने उसकी निकल करके सीखा इंग्लेंड में जिसको आर्किटेट का जनम दाता माना जाता है उसकी लिखी हुई किताब अभी में पढ़ रहा था थोड़े दिन पहले लिटनर करके एक बड़ा इंजिनिय लेकिन यह अलग बात है कि हमने जिन से सीखा उने को मार डाला क्यों सबुद नश्ट करने के लिए तो हुआ यह होगा कि भारत में इस तरह के जो विशेशक गिरहे होंगे इनको यह पकड़ के ले गए होंगे सीख लिया होगा फिर उनको मार डाला होगा यह तो उनकी पॉ दूसरा भारत यही दो देश हैं जिन्होंने दुनिया वर को ब्रिक्स बनाने सका है और चूने का इस्तेमा जो सीमेंट से हजार गुना ज्यादा ताकतवर है जिसकी उमर कम से कम 500 साल है अधिक से अधिक 1500 साल है सीमेंट की अधिक से अधिक उमर 100 साल है चूने की उमर अधि सादरन गाउं में होता रहा है और खासकर जो जो इलाके में LIMISTON मिलता है बारत में वो सबी इलाके में ये होता है आपको भी जायए बेस्ट क्वालिटी LIMISTON मिलता गुजरात में गुजरात में भी जूनागल के आसपास के एरिया में आप डूनेंगे आपको बहुत सारे गाउं मिलेंगे वो गाउं हिंदुस्तान में चूना बनाने वाले सबसे बड़े केंदर रहे हैं हजार साल पहले बारे सो साल पहले और वो चूना बना बना के बेचते रहें और बदले में सोना लेके आते रहें तो हम लोहा बेचते थे, सोना बेचते थे, चुना बेचते थे, construction material में bricks बेचते थे हिंदुस्तान से, और क्या बेचते थे, कपड़ा बेचते थे, कपड़े की खानी, तो आप सब जानते हैं कि इंदुस्तान में इस quality का कपड़ा बनता था, दुनिया वर के देश हमसे कपड़ा खरीगते थे और इतना ही नहीं 36 तरह के आइटम्स इंदोस्तान से एक्सपोर्ट होते थे ये जो एक्सपोर्ट है इसके बदले में सुना, चांदी, हीरे, जवारा थमने लिए है और तब समाज में इतनी सम्रुत्वी आइए हमने किसी को लूट कर सम्रुत्वी नहीं कमाई है व्यापार करके अब बारत के व्यापारी दुनिया वर में मशूर रहे हैं दो बातों के लिए एक बार जवान से कह दिया तो कुछ भी हो जाये पलटना नहीं है ये भारत के व्यापारियों के बारे में दुनिया वर में कहा जाता है जवान दे दे, बात खतम हो गई फिर रेट उपर हो जा, नीचे हो जा सवाली नहीं उठता, घाटा उठा लेंगे लेकिन जवान वापस नहीं लेज़ा और भारत के व्यापारी इतने बड़े पहमानें पर सारा व्यापार मौकिक करते रहे है, औरल क्यों? विश्वास का प्रश्र, कह दिया है भारती व्यापारी में, तो यूरोप में माना जाता है कि भारत का व्यापारी अगर कह गया है, तो घाटा खुद उठा लेगा लेकिन खरीद में वाले को कोई घाटा नहीं होने बादा इसलिए यूरोप में और अरब देशों में और अफ्रीकी देशों में सबसे ज़्यादा व्यापार भारती व्यापारीयों से ही उता रहा क्योंकि जवान के पक्के बात कह दी तो फिर में का सवाल ही ने रोग गुल रीत सदा चलियाई प्राण जाय पर बचन ने जाय एक बार बचन दे दिया है तो फिर प्रशनी नहीं उठता ये हमारे एथिक्स रहे है आज के जमाने पे चाइनीज लोगों से जरा व्यापार करके तो देख लिए सवेरेगा रेट शाम को थोड़ा भी चेंज हो गया न तो आप उपर शीरशाचन कर लीजे या चाइनीज को छोड़िये ताइवानीज लोगों से व्यापार करके देख लीजे अम्रीकियों से करके देख लिए जी ब्रिटिश लोगों से करके देख लिए जी जरासा रेट चेंज होते ही फिर वो किस तरह से उपर नीचे करना शुरू करते हैं और यही देशों में लिखे हुए आर्काइवल डॉकुमेंट्स बदाते हैं कि हिंदोस्तानी व्यापर ये बर्जवान दे दे तो पीछे नहीं हटने वाला तो यह जो हमारी बात रही है क्वालिटी इसको मानना चाहिए इस क्वालिटी के कारण हम बहुत बिजनिस करते रहें बदले में यह सब कमाया हमें उससे यह सबसमाग समुर्दुशानी हुआ अब जब इतना सब संपत्ती इकठी हुई तो विदेशियों ने लूटने के लिए यहां आना शुरू किया नहीं तो क्यों आएंगे भारत में दो तरह के विदेशी आए तेंथ सेंचुरी के पहले जो विदेशी आए वो ग्यान लेने आए इस देश्यों जिसे ताइवान से आए चाइना से आए जापान से आए जिनोंने बहुत धरम यहां सीखा फिर अपना आया फिर लेके चले गए वेन संग का नाम आपने सुना और भी ऐसे चेंग हो नाम का एक बड़ा चाइनीज है जो भारत में 14 वार आया है आर्मी ओफीसर है नेवल ओफीसर है और इतना प्रभावित हुआ है कि भारत के कई राजाओं से उसने अग्रिमेंट किया है और वो भारत की नेवल सिक्यूरिटी के काम में लगा रहा बहुत साल तक चेंग हो अप्टू 14 सेंचुरी भारत की पूरी की पूरी ये कोस्टल बेल्ट की सुरक्षा एक चाइनीज एड्मिरल करता रहा उसकी आर्मी करती रहे है वो प्रभावित हुए हैं भारत से यहां से गुद्विजम उन्होंने लिया है तो दस्वी शतापदी के पहले कुछ लोग आये भारत में वो आये है घ्यान लेए धर्म का अध्यात्मि солн İrte की बात है इश और प्राप्ती की बात है के सिर्फ जीवन में बहुत इक्ता ही सब कुछ नहीं है इश और प्राप्ती भी उसका एक बहुत बड़ा दूसरा हिस्सा है लक्ष है तो यहां यह जो अध्याति पुता रही है धार्मिक पुता रही है इसके लिए भी बहुत सारी विदेशी आते रहे लेकिन वो दसवी शताब्दी के पहले दसवी शताब्दी के बाद जो विदेशी आये है वो खितल उटने आये है उटेने के उट में आये उसके पहले जो आये है वो अध्याण करने आये है अध्यापन करने आये है यह जो अध्यापन करने विदेशी आये है वो कहता है कि जब मैं भारत गया, अध्यन करने के लिए, शीखने के लिए, उस समय भारत में 14 विश्विध्याले चलते थे वे इंसांग के टाइम में, 14 विश्विध्याले, तक्षिशिला एक है, नालंदा एक है, तपोबन एक है, वो टाइम में आपको मालूमएं, गुजर का वरणन्ग को करना और किसी भी उनिवर्सिटी में कम दस हजार से कम विद्यार्थी नहीं के वह कहता है तो विवस्था करने वाला जो होता है उसी को बारत में कुलपती जो धुर्भागी स्यास वाइस चांसलर हो गया लग लुए वाइस चैंसलर कुछ अलग चीज है और कुलपती तो बेन साम क्यारा कि कुलपती भारत में वह होता है जो दसाजार विध्यार्थियों की व्यवस्ता कर सकें और ऐसे चौदे विश्यु विध्याले हैं जिनमें कम से कम दस्रसाजार विध्यार्थि पढ़तें और उनका एरिया बता रहा है कि एक विश्यु विध्याले का एरिया कितना है कमरे कितने हैं और उनमें क्या-क्या विश् का वो वरणन कर रहा है और वो कहता है हरेक विशुविद्याले की अपनी विशेष्टा है कोई military education में expertise देता है कोई military training में expertise देता है कोई strategy के लिए experts बनाता है कोई वेद और पुराण में पारंगत बनाता है ऐसी 14 विशुविद्याले का वरणन आखों देखा वेंसांग की डाइरी का जो Chinese government ने अभी थोड़े दिन पहले publish की है और English में भी उपलब्द है उसमें से तो मैंने पढ़ लिया देख लिया और सिर्फ वेंसांग ने चेंग हो कह रहा है 14 century में जब आया वो कहता है कि मैं भी देखता हूं कि education बहुत अच्छा है भारत में और 1840 में British Parliament के order पर एक survey किया लिया भारत में वो survey का report भी है 200 पन्ने का वो report में यहां लाया हूँ आप में से किसी को interest हो तो पोट कॉपी कर सकते हैं नहीं तो मेरी CD ले सकते है CD से कॉपी कर सकते हैं वो report बताती है अप्टू 1840 भारत देश में 7,32,000 स्कूल भारत में पूरा भारत उस जमाने का भारत आप कहते हैं मैं पाकिस्तान भी भारत का हिस्सा है पंग्रादेश की उस समय भारत का हिस्सा है और बर्मा का एक बहुत बड़ा हिस्सा भारत में है तो अप्टू 1840 बारत में 732,000 इस्कूल 11,377 कॉलेजिस फायर इस्टडीज के भारत में है अप्टू 1840 बारत का जब सबसे गिरा हुआ समय है 1840 और मैंने जब ये पता करने की कोशिश की कि ये 732,000 जो इस्कूल है ये है कहा तो पता चला कि लगबग उतने ही गाओं है उस समय भारत में जितने स्कूल है मैंने हर गाओं में एक इस्कूल है और एक अंग्रेज अधिकारी जिसने ये सर्वे किया उसका नाम है डबलू जी लिटनर वो लिख रहा है कि 96% लिटरेशी रेट है भारत में अब्टू 1840 और वो कह रहा है कि हाइस लिटरेशी रेट भारत में साउथ में है दक्षिम जिसको हम कहते हैं पहले वो मद्रास प्रेसिडेंसी था आज उसके चार हिस्से हैं करनाटक, तमिलनाडू, आंध्रा और के हैं पहले ये मद्रास प्रेसिडेंसी में तो लगबग 100% लिटरेशी रेट है और डिस्टिक वाइज उसने किया बहुत बहुत माइक्रो लेवल और सर्वे में उसने बताया कि कितने विद्यार थी हैं लड़के कितने हैं लड़किया कितनी हैं पर आप सुनकर आश्यरी करेंगे कि लड़के और लड़कियों का परसंटेज लगबग बराबर है अब टू 1840 परसंट लड़के हैं और 46 पर कि यह सिख्षा किसकी दे रहे हैं तो हो कह रहा है कि यह सिख्षा जो है ऐसी शास्त्रों की है जो जीवन के काम आते हैं जैसे mathematics पढ़ा रहे हैं up to 1840 फिजिक्स पढ़ाते हैं हम एस्ट्रो फिजिक्स पढ़ाते हैं 1840 में इस देश में जो आज कोई कल्पना नहीं करता है इस उसको जो पढ़ाया गया उसको सीखते हैं और फिर करते हैं वो एक उदारण दे रहा है कि बारत में 1840 के आसपास और उसके पहले जितने भी डैम्स बने हैं वो बारत के गुरकुल के विद्यारथियों ने बना आपको कल्पना हो सकती है कि दुनिया का सबसे पहला डैम भा भारत में बना 1230 में और यह डैम बना है तंजावर में कावेरी नदीपर आज जाहिए वो खड़ा है अभी भी डैम खतम नहीं हुआ है उस डैम की विशेष्टा क्या है आप में से कोई भी अगर कमिल नाडूके होंगे तो मेरी बात बहुत अच्छे से समझ आएंगे नही भाकडा नागलबान को भारत का मंदिर कहा था उनकी ही बात में कहूं तो भारत का वो सबसे बड़ा मंदिर है जो तंजावर में बना है कावेरी नदी पर है उसकी विशेष्टा ही क्या है सबसे बड़ी विशेष्टा ये है कि वो दुनिया का पहला डैम है दुनिया का पह तोच नहीं सकता है और inscription में लिखा हुआ है आप जाएंगे तमिल में लिखा एक पत्थर लगा हुआ है उसपे खुदा हुआ है तमिल में है मैंनों उसका Hindi कराया अंग्रेजी कराया उसका मतलब क्या उसका मितलब ये है ये बांध बनाते समय नदी के पानी को रोका नहीं गय इसलिए इसका शेप दुनिया में यूनीक है, मानिक उसके शेप का दूसरा कोई डेम दुनिया में नहीं है, शेप क्या है? वो जिग-जग शेप का डेम है, जेड होता है ने जेड, इस शेप में वो डेम बना हुआ है, अभी भी जिन्दा है, मरा नहीं है, खतम नहीं हुआ है, अज़ा मैंने बहुत सोचना शुरू किया कि इन लोगों ने ये जेड क्यों बनाया, ये एक सीधी-सीधी स्ट्रेट लाइन में, जैसे आज हमारे हम परंपरा है, भाकडा नागल डाम को देखो, या हीरा फूट को देखो, एक सीधी-स्ट्रेट लाइन में दीवार खड़ा कर दी, पानी रोकने के लिए, इन्होंने सीधी-सीधी दीवार क्यों नहीं खड़ी की, जिग-जग शेप में क्योंकि, तो जो हमारे देश में, इस विशय के जो विशय शग्य है, आप जानते हैं, भारत में सबसे बड़ा विश्व लिद्याल है रोड़की में, जो बहुत-बड़ा एक्सपर्टाइज है जिनके पास ये डेम बनाने का, वहां के कुछ इंजिनिरों को मैं पूछने गया, तो अनुन का, ये कॉमन सी बात है समझने की, कि जब आप सीधी स्ट्रेट लाइन में डेम बनाते हैं, और नदी का बहाव बहुत तेज होता है, तो उसके टोपने की संभावना सबसे ज़ादा क्योंकि प्रेशर बहुत है, लेकिन जब आप इसको जेड शेट में बनाते हैं, तो प्रेशर डिस्ट्रिब्यूट हो जाता हर दीवार पे, तो टोपने की संभावना ना के बराबर है, मैंने इतनी अकड डेम बनाने में बारभी शतावदी के भारतवासियों को है, आज के हरे इंजिनियर्स वो डेम नहीं बना पाते हैं, वो सोच भी नहीं पाते हैं, और जो डेम ये बना है, बारे सो तीस में, वो आज तक सुरक्षित है, उसकी दीवार में कहीं एक क्रेक नहीं, और उसमें दोई चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं, चूना और ब्रिक्स, पत्ली वाली इंट लगी है उसमें, पत्तर में नहीं है, पत्ली इंट है और चूना, उसी से जोड़के बनाए, बिना पानी को रोके हूँ, जेट शेप में हैं, ताकि प्रेशर डिस्ट्रिबूट हो जाए, माने बहुत उची टेक्नालोजी, इस शेत्र में हमारे पास रही है, फिर मैंने जानने की कोशिश की, ये जो विदेशी आए हैं अद्यान करने के लिए, एक चाइनीज है हिंदुस्तान में चेंगो, वो कहता है कि मैंने भारत में आके, ये जो विद्या है, जिसको इनॉकुलेशन कहते हैं, बने टी का लगाना, वो कहता है हमने भारत में आके सीखिए, तो 14th century में चेंगो कह रहा है इस बात, तो 14th century में इनॉकुलेशन का का होता था भारत में, ये पता लगाने की कोशिश थी, तो बता चला इनॉकुलेशन का टेक्नीक सिखाने वाले भारत में तेईस इंसिटूशन थे, 14th century, सबसे बड़ा इंसिटूशन था कुल्लू में, हिमाचल पर देशन, फिर मुझे और इंट्रेस्ट आया, तो और थोड़ा सा आगे बढ़ा, तो पता चला कि ये सिर्फ इनॉकुलेशन ही नहीं सिखाते थे, बहुत कुछ सिखाते थे, भारत देश में 14th century में राइनोप्लास्टी सिखाई जाती थी, कोई कल्पना कर सकता, सरजरी की जो लेटेस्ट विद्या है आज की सिखाई, राइनोप्लास्टी, जो लेटेस्ट है आज की सिखाई, वो भारत में 14th century में थी, और एक दो विश्व विद्या यह नहीं, कई विश्व विद्या ले उसके लिए पारंगत थे, तो हेल्थ के छेत्र में, चिकित्सा के छेत्र में भी भारत बहुत आगए, और सरजरी के बारे में तो सारी दुनिया आप मान चुकी है, कि दुनिया में सरजरी का फैलाव भारत से ही हुआ है, फिर मैंने ये जानने की कोशुश की, कि ये जो सरजरी सिखाने वाले कॉलेजिज हैं ये instruments क्या इस्तेमाल करते हूँगे तो उनकी मैं list बना रहा हूँ आज कल वो भी documents के याधार के बना तो अब तक मेरी list में 377 instruments आ चुके हैं listing कर रहा हूँ मैं नाम के साथ कि क्या instrument किस काम के लिए है पेट में कट लगाना है तो उसके लिए क्या instrument इस्तेमाल हो रहा है किस quality की still इसमें लग रही है नाम क्या है उसका संस्कृत नाम क्या है और इस्थानिय भाशा में उसका नाम क्या है तो ऐसे 377 instruments इस्तेमाल हो रहा है सरजरी में वाने कोई साधरन बात नहीं है फिर बात में पता चलता है कि यह जो शुशुरुत का विज्यान या पूरा शुशुरुत शास्त्र वो तो आज से बहुत साल पहले लिखा गया है कम से कम ढही अजार साल पहले की डेटिंग है उसकी तो यह शुशुरुत का शास्त्र अगर उस समय लिखा जा रहा है और सरजरी का सबसे बड़ा शास्त्र भारत में माने जाता है तो शायद उस जमालिना भी रहा हो जब 14th century की डॉकुमेंट से 1840 की डॉकुमेंट से तो हो सकता है 5000 साल पहले भी रहा ही हो और फिर बाद में पदा चलता है कि हम महावारत की जब चर्चा करते हैं तो महावारत में एक प्रसंग है जो आप सब जानते हैं लेकिन उस पे ध्यान दे कर हम कभी चिंतन करें कि महावारत में कौरव सो है और सब एक ही शकल की है कैसे मेरी दादी मा मुझे महावारत की जब भी कहानी सुनाती थी तो वो कहती थी सौ कौरव थे पांच पांडव थे सब कौरव एक ही शकल के दे तो दादी को यहीं पूछता था कि सबकी शकल एक जैसी कैसे हो सकती और ये बात मैंने दादी से कई तो दादी में कही उसकी मा ने उसको कही उसकी मा वो पूछो तो उसने किसी से सुना तो ये सुनते सुनते चला आया है इसका आधाय क्या है सौ के सौ कॉरव एक जैसे लंबाई भी एक जैसी चोड़ाई भी एक जैसी चहरे का हाव भाव सब एक जैसा पर सब्सक्राइब कैसे संभव है तब ही संभव है जब कोई क्लोनिंग टेक्नालोजी इस देश ने रही होगी तो नहीं सकते हैं कि अब तो मान चुके हैं महाभारत अब सिर्फ माइथलोजी नहीं पूपूव हो चुका है पाच हजार साल पहले महाभारत हुआ था यE सब उने मान लिया था रामचंदर जी के समय में लंका पर पुल बनाया गया था यह अमरीका ने भी स्विकार कर लिया नासा ने उनको अभी एक दीवार मिली हैं जिसको उनूने भी कर लिया यह है यह वही दीवार और उसका डेटिंग किया गया है तो वो त्रिता युक का डेटिंग निकलता है जो राम चंदर जी का सब है तो ये सिर्फ माइधलोजी इस नहीं है हिस्ट्री है और अगर ये सब रहा इस देश में तो इसका माने भारत सचने महान देश था अगर इन सब का कुछ conclusion करें तो महान देश था और हमारी महानता क्या थी यही सब हमारी महानता रही है लेकिन हम इस महानता को जान सकें इस से हम बंचित रहे क्योंकि हमने जो इतिहास पढ़ा है वो अंग्रेजों का लिखा हुआ पढ़ा है और अंग्रेजों का इतिहास जिस व्यक्ती ने लिखा है जेम्स मिल वो खुब कहता है कि भारत को गुलाम बना कर रखना है तो इनको गलत इतिहास ही बताना पढ़ेगा यह अगर अपना सही इतिहास जान लेंगे तो गुलामी नहीं होगे और जेम्स मिल से आगे बढ़कर मेकॉले कहता है अपनी चिप्थी में जो उसने Board of Secretary the Venue को लिखी है उस चिप्थी का कॉपी है मेरे पास मेरे CD में वो लिख रहा है मेकॉले कि भारत के लोगों को गलत इतिहास बताना है, गलत भूगोल पढ़ाना है गलत अर्थशास्त्र पढ़ाना है क्योंकि गलत लोग हम भारत पर राज कर रहे हैं वो खुद स्विकार कर रहे हैं वो अपने Secretary को लिख रहा है जो सबसे बड़ा अधिकारी है उसे मेरे वो कह रहा है भारत के लोगों को गलत इतिहास पढ़ाना गलत गुगोल पढ़ाना गलत अर्थशास्त्र पढ़ाना गलत क्रशी शास्त्र पढ़ाना क्यों कि हम जैसे गलत लोगों के हाथ में इस समय भारत है तो इनको सही तो कुछ नहीं पढ़ा सकते क्योंकि अगर ये सही पढ़ने लगे सही जानने लगे तो ये तो हमारे कबजे में आने से रहे इसलिए इनको सब कुछ गलग पढ़ाना है तो वो सब कुछ गलग पढ़ाने के लिए अंग्रेजों ने जो कुछ किया है वो एक अधबुत काम एक convent school system इस देश में डाल दिया जो अंग्रेजों के समय बहुत छोटा मोटा था और अब अंग्रेजों के जाने के बाद इतना बड़ा हो गया है कि भारत में अब कोई छोटा सा गाओ नहीं है जहां पर convent school ना हो अब तो भारत में बजरंग बली convent school है आप चलिए और उसको चलाने वाले व्यक्ति को मैंने पूछा कि यह बजरंग बली का convent से क्या रिष्टा है क्या रिष्टा है बजरंग बली और convent का तो उसको नहीं बड़ा तो अंग्रेज कभी छोड़ कर गए जो convent school वह आद इतने हो गए है इंदोस्तान में के हर गली पूचे में और उन convent school में जो कुछ पढ़ाया जा रहा है वो वही है जो मैंकॉले लिखकर छोड़ गया गलत इतिहास गलत भूगोल गलत अर्थशास्त्र गलत सिक्षा शात्र सब कुछ है और दुर्भाके से हमारे बच्चों को हम उनमें भेजकर गर्भ महसूस कर रहे हैं कि ये कुछ आगे बढ़ने वाले है मैं आपको भारत के बारे में एक बात तो बहुत दावे से कह सकता हूँ exception को छोड़कर भारत के convent के पढ़े हुए विद्यार्थियों ने भारत में कुछ भी खड़ा नहीं किया आज तक और जो विद्यार्थी भारत में कभी convent में पढ़ने नहीं गए साधारन municipal corporation के school में पढ़े या कभी school ही नहीं गए उन्होंने 67,000 करोड के empire खड़े किया है भारत आप किसी का भी study कर लिजए धिरुबाई अम्वानी का study कर लिजए दिरुबाई अम्वानी का study कर लिजए चार क्लास पास करके निकल गए राजिस्थान के जुझनू जिले से और वो बिरुबाई जी के नीचे दुनिया वर के PhD holders और MTEC holders काम करते हैं 10-20,000 की नौकरी पे दिरुबाई अम्वानी का कहानी हमारे सामने है जंशित जी टाटा की कहानी है आप सुन लीजे जंशित जी टाटा की बात की प्यूड़ी की बात नहीं करता है जंशित जी टाटा की बात करता है जो नवसारी से निकले और आप द स्कूल नहीं गया है बरत भाई की जिस बात से मैं सबसे ज़्यादा प्रभावित हूं उनकी ये बात वो गपड़े घर्व से कहते हैं मैं तो कभी स्कूल नहीं गया है और आप बहुत लोग मिल जाएंगे आपको भारत में अर्थात में कहना ये चाहता हूं कि अंग्रेजों के दिये गई कॉन्वेंट स्कूलों में से जो निकले हुए लोग हैं उन्होंने कभी देश में ऐसा कुछ करके नहीं दिखाया जो गर्व करने लायक हो कि देखो हमने ये कर दिया ना तो बेसिक रिसर्च में कुछ किया ना कोई बेसिक रिसर्च में किया नहीं तो ICS जैसी नौकरी में जाकर कोई ऐसा काम किया जो गर्व करने लायक हो जो ICS ऑफीसर ने भारत में कुछ गर्व करने लायक काम किये भी है वो सब मिनिसिवल कॉर्पोरेशन के स्कूलों में से पढ़कर गए हुए ICS ऑफीसर ना क यह ऐसा इंजिनरिंग का काम किया जिस पे हम गर्व कर सके हैं इतना जरूर है कि यह कॉन्वेंट इसकूलों से निकले हुए भारत के विद्यार्थियों ने बधुआ मजदूरों की उस प्रथा को पुनर जीवित कर दिया है सफ्ट्वेर इंजिनियर के नाम पर जो कभी अ अंग्रेज थे ना इंडेंचर लेबर यहां से लेखे जाते थे वैसे ही अब भारत में एक नई पौद बन रही है सफ्ट्वेर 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 इंजिनियर वो सब गुलामों की तरह से जाकर अमरीका और यूरोप में काम कर रहे है कोई गर्व का काम नहीं कर र तो सिखाया नहीं गया तुमको रखा ही गया इसके लिए जाके उनके कंप्यूटर ऑपरेट करो तो जिनको हम कहना नहीं चाहते लेकिन सही बात तो यह है कि हमने कुछ बॉड़ी शॉपिंग करने के लिए खड़े कर दिये हैं कुछ लोग जो दुनिया के दूसरे देशों जाके नौकरियां करते रहें और उनकी जी हजूरी करते रहें जैसे कभी अफ्रीका में हमने किया है तो अंग्रेज छोड़ गए जो कॉन्वेंटियन एजुकेशन सिस्टम उसमें मैं कॉली खुद कहता है कि मैं भारतवासी ऐसे पैदा करना चाहता हूं जो शरीर से भारत आत्मा से अंग्रेज हो तो वही हमने पैदा किया और दुरुभाग से उनकी जो पेड़ी निकली है तो उनको ना भारत की समझ है ना भारत की समस्याओं को जानते हैं ना अपनी संस्कृती को पहचानते हैं ना अपनी परंपराओं को जानते हैं ना अपनी संभावनाओं क तरफ देखना उन्होंने बंद कर दिया और उनके बारे में बात करते करते हों हमेशा अफसोस करते रहते हैं हमें हमेशा अफसोस होता है कि हमारे बच्छों को गुजराती नहीं आती है कोई कहता हमारे बच्छों को तमिल नहीं आती है, कोई कहता मली आलम नहीं आती है, कोई कहता तेलगु नहीं आती है, अंग्रेजी आती है, फ्रेंच भी आती है, जर्मन भी आती है, लेकिन तमिल तेलगु मली आलम नहीं आती है, वरत भाई कह रहे थे कि उनके नाती को 67 बताना पड़ता है, 66 नहीं बताना पड तुछ तुछ पर लूफ थे अफसूस हम करते रहते हैं क्योंकि निकली है वो पीड़ी और उसमें उस पीड़ी का कसूर नहीं है उसको जो सिख्षा दी गई और की वही है जो उन गारे पहले जो चौड़ के गया औरो तुछ आपकर आपक्क निक्ति करना है कि बहुत नहीं क्या रहा है एक छोटे में मैंने आपको बताया और समस्याई क्या है अब इसमें से निकलती है इतियास ये बताता है कि हम इतनी समस्याईं से घिरे हुए कभी नहीं रहे जो आज है और ये समस्याई आई कहां से है ये मैंने आप से कहा कि किस तरह से आई है इस देश में विद बुद्धी विदेशी हो, हमारे हम तंत्र तो अपना रहा है, जिसको हम चलाने की कोशिश रहे, लेकिन बुद्धी हमारी वो है, जो भारत के किसी भी समस्या से अपने को जोड नहीं पाती है, को रिलेटिन कर पाती है, हम भारत में बड़ा गर्व महसूस करते हैं, कि चंद् से आई हुए पत्थर पर अगर हमने कुछ रिसर्च कर भी लिया, तो उससे भारत के आम आदमी का कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन गाय के गोवर पर कोई रिसर्च हो गया, तो जरूर 6,32,000 गाओं के काम का हो सकता है, उस पे हमारा दिमाग ही नहीं जाता है, चिंतन पी हुआ यही है कि हम अपनी जड़ों से कट गए है, हमारी हालत त्रिशंकु जैसी है, ना तो उपर गए, ना तो नीचे रहे, और हम हिंदुस्तानी अगर पूरे अमरीकी हो जाते, यूरोपियन हो जाते, तो यह प्रॉब्लम्स नहीं आती, ना तो हम अमरीकी हो पाए, ना यूरोपियन हो पाए, ना हिंदुस्तानी ही रह पाए, हिजुड़ी हो गया, बीच में लटक गए, 100% अगर यूरोपियन हो जाते, तो यह प्रॉब्लम्स नहीं आती, और मैं आपके पास नहीं आता, कभी बात करने हैं, और यह 100% हिंदुस्तानी रह जाते, तो भी कोई प मस्या आ गई है, करप्शन की हमारे देश में, एजुकेशन की एक बड़ी प्रॉब्लम है, 40% अभी भी इलिटरेट लोग है, जबकि 1840 में 96% लिटरेशी इस देश में है, रिकॉर्ड्स बताते हैं, अंग्रेज सुनिकार करते हैं, टेक्नोलोजी में कितने उपर हैं, और आज टेक्नोलोजी के लिए मारा मारी हो रही है, विदेशों की तरफ हम भाग रहे हैं, कि हमें कोई टेक्नोलोजी मिले तो हम अपना कुछ काम करें, एक जमाने में इतना बड़ा ट्रेट करने वाले लोग इतना बड़ा एक्सपोर्ट करने वाले लोग आज दुनिया में लिए मारा मारी करव, वर्ड मार्केट में आज हमारा टोटल एक्सपोर्ट पॉइंट वन परसेंट के आसपास पॉइंट टू परसेंट, पॉइंट त्री परसेंट होता है, अभी थोड़ा बहुत बड़ा है, पॉइंट फाइट परसेंट आ गया है, एक परसेंट अभी भी नहीं हो रहा है और आज से 1500 साल पहले हम 33 टका एक्सपोर्ट करने वाले देश थे 27 टका एक्सपोर्ट वर्ड मार्केट में चीन करता था 33 टका हम करते थे चीन और भारत का GDP जोड़ दिया जाए 1500 साल पहले का तो वो दुनिया के 34 GDP के बराबर है तो इतनी क्राइसिस हमारे देश में आज दिखाई देती है यहीं से और वो क्राइसिस के बारे में दो तीन बाते के कि फिर सुलूशन पर आऊंगा कि क्या क्राइसिस यहां से पैदा हुई जब अंग्रेज आए तो उन्होंने हिंदुस्तान को खतम करने के लिए तोड़ने क कई कई कानून बनाए जिस पर मैं पिछली बारा आया था बहुत विस्तार से मैंने बताए था अंग्रेज ऑने भारत का अर्थ शास्त्र और इद्योग करने के लिए एक बहुत सुंदर काम किया सुंदर काम उनके शब्दों में हमारे लिए खराब काम वो कहते हैं कि अंग चाहें, तो सबसे पहले उत्पादन पहलता हुतर अधाथे नियुक्त सकाना इक ऐसे चेवर्ण भ। तो कोई पूछ रहा है क्या-क्या, टेक्म लगाएं, तो बड़े सुंदर शब्दों में कह रहा है कि देखो भारत का कोई भी उत्युकपती कुछ भी उत्पादन करें, तो सबसे पहले उत्पादन पर ही टेक्म लगा depression i. तो अंग्रेजों ने सबसे पहला टेक्स लगाया Central Excise Duty 1840 में फिर कह रहा है कि जो व्यक्ति उत्पादन करेगा वो माल जरूर बेचेगा तो बेचने पर टेक्स लगा दिया तो दूसरा लगा दिया Sales Tax फिर वो कह रहा है कि माल बेचेगा तो मुनाफ़ा कमाएगा तो उसके मुनाफ़े पर टेक्स लगा दो तो फिर लगा दिया Income Tax फिर वो विल्वर फोर्स कह रहा है कि कोई भी हिंदुस्तानी उत्योगपती माल बेचने के लिए एक गाउं से दूसरे गाउं में जाएगा तो जिस गाउं में जाएगा गाउं में गुस्ते ही टेक्स लगा दो उसके उपर फिर वो कहता है कि गाउं में आने जाने के लिए सड़क का इस्तेमाल करेगा तो सड़क का भी tax लगा दो उसके उपर फिर वो कहरा है कि अंग्रेजों की सरकार के बनाए गए पुल पर से जाएगा तो पुल का भी tax लगा दो उसके उपर, total tax, road tax, entry tax, exit tax और वो कहता, इतने tax लगा दो कि ये दे ना सके तो एक MP पूछा है तो फाइदा क्या अगर हम इतने ही टैक्स लगा दें कि ये दे ना सके तो फाइदा क्या तो बेबर फॉर्स करा, फाइदा उसी में है क्या है, कि हिंदोस्तानी बहुत ही इमानदार है तो टैक्स बरने की कोशिश करेंगे इमानदारी से टेक्स भरेंगे तो सब बर्बाद हो जाएंगे और अगर टेक्स भरेंगे नहीं तो बेइमानी करेंगे बेइमानी करेंगे तो कमजोर बनेंगे और कमजोरों को गुलाम बनाना आसान होता है तो कहरा हमारे दोनों हाथ में लड़ टूम या तो हिंदुस्तानी जवीमांदारी से टैक्स बरेंगे तो बरबाद हो जाएंगे टैक्स नहीं बरेंगे तो बेइमान होगे बेइमान होगे तो गुलाम बनाना असाने हमको तो दोनों ही काम करें तब पूरा पारलिमेंट एक स्वर से कहता हाँ आपकी बात सुकार चलो कानून बनाना शुरू कर तो अंग्रेजों ने 2440 से यह कानून बनाने शुरू कर दिये विस्तार से मैंने पिछले लेक्षर में कहा था सिर्फ इशारे से कह रहा हूं यही कानून आज तक भारत में लगे हुए है आपको सुनकर दुख होगा मुझे बहुत कांटे की तरह से ही चुपता है 1860 में जब सबसे पहले इंडियन इंकम टेक्स आया अंग्रे जोने 97% इंकम टेक्स लगाया था माने आप 100 रुपए कमाई कर रहे हैं तो 97 रुपए अंग्रेजी सरकार को देजे तीम रुपए अपने पास रखे और वो 97% इंकम टेक्स हिंतुस्तान में आजादी आने के 35 साल बात तक लगा रहा इतनी लड़ाई जगडा सब करने के बाद 35% आए मेरे समझ में यह नहीं आता कि इंकम पर टेक्स क्यों होना चाहिए प्रडक्शन पर टेक्स क्यों होना चाहिए कोई आदमी अपनी पूझी लगाकर अपना दिमाख लगाकर अपनी मेहनत करके समाज को उतपादन करके दे रहा उसको तो प्रमोशन करने के लिए सलकार को और मदद करनी चाहिए क्योंकि वो आपके raw material को एक finished product में convert करके देर आए तो बहुत बड़े हुनर का काम दो कर रहा है फिर मैंने सोचा कि ये भारत सरकार इतनी income tax लगाती है फिर उसके पहले अंग्रेज लगाते थे अंग्रेजों के पहले कितना था आपको सुनकर हैरानी होगी दस्वी तक हिंदुस्तान चलता रहा एक अर्थशास्त्र पर जिसको चानक के अर्थशास्त्र कहा जाता है चानक की मानता है कि income पे तो tax होना ही नहीं चाहिए वो कहता है कि ज्यादा से ज्यादा tax अगर लेना है तो कैसे लेना चाहिए बड़ी सुन्दर बात वो कहता है अपनी अर आ जाको उतना ही टैक्स लेना चाहिए तो कोई कहता है आ उसका परसेंटेज तो चानक की कहता है इसका जैदा में और वो कहता है जब इमर्जन्टी को जाए बाहरी हमला हो जा उसके बाद अंग्रेजों ने तो सक्तियानाश कर दिया, तब से ये देश गिरता चला गया, तो अंग्रेजों ने बहुत सुन्दर तरीके से इस देश को खतम किया, टेक्सेशन की सिस्टम से, फिर वो अंग्रेज कहते हैं कि सिर्फ टेक्सेशन के ही सिस्टम नहीं, एक Indian Income Tax Act जिसमें drafting किया वो कहता है कि यह इतना complicated होना चाहिए कि किसी को समझ में नào do हम समझ सकें। महिने अंग्रेज समझ सकें। हिंदुस्तानी तो कभी ना समझें। इसको समझने के लिए हमारे पास है। ऐसा complicated को तो income tax जो बनाएगा वो गोल जलेबी जलेबी वाली जो भाशा है और मैं हिंदुस्तान के बड़े income tax lawyer की बात को कोट कर रहा हूं वो कहते हैं कि 40-40 साल income tax में practice करने वाले भी confidence नहीं कह सकते कि ये एक act उनको समझ में आ गया इतना complicated शायदी दुनिया में कोई देश में इतना complicated होगा और central exercise भी उससे कम complicated होगा और भारत का कोई भी कानून आप पढ़ना शुरू करिए कानून की पहली वाक्य पढ़कर आखरी तक पहुँचेंगे आपको याद नहीं रहेगा कि बीच में क्या है या पहले वाक्य में क्या है इतनी क्लिष्ट भाषा क्यों जान पूच के ताकि आपको समझ में ना तो आप करेंगे क्या interpretation के लिए अंग्रेजों के पास जाएंगे तो dependency उन पर ही रहने वाईगे और फिर अंग्रेज चाहे वैसे इंटरप्रेट करेंगे तो भारत के कानून इस तरह से बनाए हुए है कि चाहे जैसे interpretation करा लो उसका और उसी वर्ग में इंटुस्तान फस गया तो गांदी जी ने कहा कि अंग्रेजों ने जो कानून बनाए उसका सबसे जादा नुपसान भारतवासियों को हुआ सबसे जादा फाइदा वकीलों को हुआ और इसलिए गांदी जी ने अपनी वकालत की डिगरी जला दी 1915 में बार एटलो की डिगरी जला ही थी गांदी जी उन्हेने का भारत भूल जाए कि मैं बैरिस्टर हूँ क्योंकि ये वो वर्ग है जिसको अंग्रेजों ने पैदा किया है भारत की लोगों का खुंचूसे के कभी भी कानून की सही व्याख्या करके नहीं देगा ये वर्ग ये गांदी जी का मानना था और उसी वर्ग में आज भी पूरा देश फस रहा है पिस रहा है परिनाम क्या है भारत में जितने डिस्ट्रिक कोट से हैं जितने हाई कोट से सब जगे चार करोड पचास लाग केस पेंडिंग है एक बार मैंने भारत के कानून मंतरी अरुन जैटली को एक प्रशन पुछवाया था लोग सभा में एक MP की मदद से कि ये चार करोड पचास लाग केस जो पेंडिंग है इनका जजज्मेंट कभी आएगा कि कानून मंतरी का जवाब था कि कम से कम साड़े तीन सो साल में इनका जज्मेंट आ जाएगा वो जो साड़े तीन सो केस पैंडिंग है उसमें मेरे भी 90 केस पैंडिंग है आज़ादी बचाओ आंदोलन के पबलिक इंटरस पिटिशन के तो मेरे भी साड़े तीन सो साल में सभी केस का जजज्मेंट आएगा तो कम से कम मुझे आट दस बार पुनर जनम तो लेना ही पड़ेगा अपने केस का जिद्मेंट सिंग में और भारत के पूर्व न्याय धीश, मुख्य न्याय धीश, जस्टिस वर्मा वो सुविकार करते हैं कि ये जो कानून का तंद्र है ये कभी न्याय नहीं देता उन्होंने सुविकार किया है इस बात को पबीकली सुविकार किया है कि हम न्याय धीश नहीं हैं, हम काईदा धीश हैं माने कानून के आदार पर फैसला देते हैं, न्याय नहीं देते क्योंकि न्याय की परिवाशा ही अलग है अब कानून कैसे हैं, काइदे कैसे अंग्रेजों के बनाएं, टैक्सिसन के बारे में तो बताएं, और भी जो दूसरे काइदे अंग्रेजों ने बनाए, जैसे उधारें के लिए काइदा अंग्रेजों के जमाने का है, अगर आप गाये को डंडे से मारें, तो जेल होगी, औ और उसको काट के उसका मास बेचें, तो एक्सपोर्ट का सर्टिफिकेट मिलेगा। ये भारत में कानूं है और अंग्रिजों के समय का बनाएबा। आज तक चल रहा है। गाय को डंडे से मारें तो आपको जेल हो जाएगी। क्योंकि आप पवित्र जानवर को हैरान परेशान करें। लेकिन उसको कतल करवा दीजिए। उसके लिए साड़े तीन सो कतल खाने भारत में चल रहा है। और उनकी संक्या तीन हजार से जादा होने की तैयारी में। और उनका मीट एक्सपोर्ट हो रहा है। दुनिया वर में सब जगे जा रहा है। भारत के किसान जिसको माता समझके पूजन करते हैं वो हर साल धाई करोड से जादा गाई कटती हैं भारत। ये कानून है हमारे पुश्ण। अंग्रेजों के बाद जो काले अंग्रेज आए उन्होंने जो कानून बनाए वो कुछ कम नहीं है। हमारे काले अंग्रेजों ने ऐसे ऐसे कानून बनाती हैं जो अंग्रेजों से भी भारी बढ़ते हैं। आजानी के पिछले 57 साल में भारत की संसद के बनाय हुए कानून अंग्रेजों से भी ज़्यादा खतर बाते हैं कोई कम नहीं है क्यों अब ये जो अंग्रेज काले हमारे देश में हैं संसद में इनको जब मैं पूछता हूँ तो हो कहते हैं कि जो चल रहा है ट्रेंड हम उसी में कानून बनते हैं उसके आगे उसके विरोध जाके कुछ करना नहीं तो कानून सब पैसे हैं मैंने एक लिस्ट किया अंग्रेजों के समय के बनाए हुए 34,735 कानून आज भी इस देश में चलते हैं भारत के चाहते हैं खतम नहीं हो है 27 तक मैं ये बात हर बार कुछ MPs को पूछा था कि संसत चलती है सुबह 11.30 बज़े बजट शाम को 5 बज़े क्यों आता है कोई मुझे जवाब नहीं देता था एक बार एक संसत जो भूतपूर्व हो गए अभी थोड़े दिन पहले उनका स्वरगवास हो गया उनका नाम था सबसे पहला बजट आया अंग्रेजों ने 1927 में यह जो दिल्ली में है यह 1925 में बनी 1927 में पहला वह तो उस बज़ट का वह पढ़ो प्रस्ताव ना पढ़ो तो मैंने पढ़ी तो उसमें लिखा हुआ है कि यह बजट शाम को 5 बज़े इसलिए पेश किया जा रहा है कि इं का टाइम उस समय शुरू होने का साड़े ग्यारे बज़े था और हम उस समय इंग्लेंड की को लोनी ले तो ठीक है हम शाम को 5 बज़े बजट पेश करते थे 1927 से 1927 तक 1927 के बाद क्या हुआ 1927 से 1927 तक बज़ट शाम को 5 बज़े ही आया फिर मैंने क्या किया कि वो बज़ट की फोटो कॉपी करा करा के 200 सान सदों को दिया मैंने का आपकी आँके पूटी है जरा पड़ो ये क्या लिए इंग्लेंड में सबेरे का साड़े 11 बज़रा इसलिए यहां पांच बज़े बज़ट पेश हो रहा है यह 1947 में हम आजाद हो गए तिरंगा जंड़ आ गया यूनियन जैक हमने उतार दिया यह अभी भी नियम नहीं बदला आपने तब जाकर एक भूपूर प्रधान मंत्री ने इसके खिलाफ वाज उठाई उनका नाम है चंदरशेकर और 97 में पार्लमन का एक स्पेशल सेशन हुआ था आपको याद है 15 अगस्त 1997 को विशेश अदिविशन उसमें तीन घंटे इस पर गर्मा गर्म बहस हुई तब सरकार ने कहा कि यह नियम को बदलेंगे तो 1998 से हमारे नेताओं को 50 साल लगता है और उसमें भी राजीव दीक्षित जैसे आदमी को फोटो कॉपी करा करा के माटनी पड़ती है हमारी स्थिती यह है तो बाकी नियम कानून के आप क्या बात करेंगे तो भारत के सामने सबसे बड़ी जो चुनोंती है और जो सबसे बड़ी अव्यवस्था है वो है अंग्रे जो के बनाए हुए कानून नियम सारे के सारे हर छेत्र में एजुकेशन में एकॉनमी में एग्री कल्चर में सब जगे वही नियम है आज भी हिदुस्तान की किसानों से जमीन चीनी जाती है आप जानते लेंड अक्विजिशन एक्ट के आ अलगते हैं में मेरे जमीन का मालिक मेरी जमीन नहीं पकड़ के रख सकता सरकार ले लेगी जिस दिन चाहे उस दिन ले लेगी और जिनकी जमीने लिया है भारत सरकार ने 40-40 साल तक उनको मुआवजे नहीं मिले हैं आज भी वो लोग दरदर की ठोकरे खाते हैं ऐसे दो 50 साल बाद में ले गई है किसी को कोई मौावजा नहीं विला है वो सब विचारे भटकते हैं एक काउं से दूसरा, दूसरे से तीसरा उनके उपर पुलिस राठी चार्ज करती है और जो कुछ होता है इंदोस्तान में वो आप करपना नहीं कर सकते, यहां बैटा तो सबसे बड़ी चुनोती और समस्या जो भी माने वो यह कि अंग्रेजों के बनाए हुए नियम काईदे कानू, दूसरी समस्या अंग्रेजियत आज भी हमारे भारत के नेता और अधिकारियों के मन से गई नहीं है ICS officer तो जिस अंग्रेजियत का विभार करते हैं, आप सोच नहीं सकते हैं एक ICS officer जो मेरे tax के दिए गए पगार पे अपनी जिन्दगी चलाता है, वो मेरा सिर्थ तोड़ के बात करता है मैं अभी चला जाओं उसके office में, तो वो मान लेता है कि ये कोई अवांशित व्यक्ती आ गया और उसको ऐसे दुद्कारता है, जैसे कुट्टे को हम दुद्कारते हैं हमारे घर में आने पर और यही ICS officer आपके साथ क्या-क्या miss behave करते होंगे एयरपोर्ट, हिंदुस्तान का कोई भी शुरू हो जा, वहां से आप नपना कर सकते हैं आप जैसे लोगों के साथ अगर वो miss behave कर सकते हैं तो हिंदुस्तान के उन लोगों के बारे में सोचिए जिनको दो समय खाने को रोटी नहीं मिलती उनको कितना miss behave करते होंगे आपके जैसे ताकतवर लोगों जिनके बारे में सरकार भी थोड़ा डरती है, घवराती है, प्रवासी भारतियों का सम्मिलन बुलाती है कि ये हमसे बहुत नाराज ना हो जाए बार बार आपको निमंतर देने के लिए मंतरी आता है आपके यहां आके चिरोरी करता है कि आईए, आईए, हम आपके लिए ही ये सब कर रहे हैं, जिन से आप आपके साथ क्या-क्या miss behave होता है प्रवासी सम्मिलनों में, वो भी मैंने मेरी आँखों से देखा है अधिकारी सब आगे किसी इत पर आगे जम के बैठ जाएंगे आपको पीछे की जगे नहीं मिलेगी प्रवासी भारतिय सम्मिलनों खाने को रोटी भी न मिले, वो रोटी सब आपकी खा जाएंगे सम्मिलनों दो बार का तो मुझे अनुवव है प्रवासी भारतिये सम्मिलन में प्रवासी भारतियों को रोटी नहीं है अधिकारी सब खागे ऐसा ऐसा मिस्वेव क्योंकि उनके मन में अंग्रेजियत रग रग में बसी रहा है education की problem मैंने आपको बताई कि हम degree ले रहे हैं लेकिन कुछ उद्योग नहीं दे रहे हैं घ्यान नहीं दे रहे हैं knowledge नहीं दे रहे हैं ये अब समस्याओं का समाधान क्या करें फिर 15 minute मैं कहके खतम करता हूँ फिर उसके बाद question answer समाधान क्या करें क्या करें कि ये सब ठीफ हो जाए अब इसमें दो रास्ते हैं एक रास्ता तो यह है कि बारत की इस पूरी व्यवस्था को जो आज भी हमारे उपर है अंग्रेजियत की है इसको बदलने के लिए कोई बहुत बड़ा revolution हो जैसा गांदी जी कहते थे तंत्र अगस्त उन्होंने मस्विदे में लिखा था अपनी प्रार्थना सभा में बोला था अख्वारों ने च्छापा भी था इसको लेकिन गांदी जी के अग्रेजियत का है अब इसमें कोई तालमिल नहीं बैठता है इसलिए तो अब एक तो यह विकल्प है जो गांदी जी कहते थे कि कोई बड़े प्रमाने पर फिर से दूसरा स्वतंत्रता संग्राम शुरू हो उसमें कोई लोगों को फिर वही भोग देना पड़े जो पर बना दे एक शब्द है एंपावर्मेंट उनका एकॉनोमिक और पॉलिटिकल एंपावर्मेंट इतना कर दे कि ये खुद से उस तंत्र को पलट दे और अपनी सोतंत्रता हासिल करें दो रास्ते हैं पहला रास्ता कोई बड़ा रिवल्यूशन हो भारत में और दूसरा र जो साधरन साधरन गाओं में रहते हैं उनको इतना एंपावर कर दिया जाए कि वो अगले 10 साल 15 साल 20 साल या 25 साल में अपनी इस होई हुई सोतंत्रता को वापस हासिल कर ले मैं मानता हूं कि ये दूसरा रास्ता है वो शायद आसान है प्रक्टिकल है तो मैंने उसी रास्त पर चलना शुरू किया है जो साधरन साधरन गाओं में रहने والे हजारों हजारों लाखों लाखों लोग हैं इनको किसी तरह से इंपावर किया जाए इनके दुखदरदों को कुछ कम किया जाए इनको थोड़ा उपर उठाया जाए और इनकी मदद से शायद आने वाले 20 साल में हमें ऐसी बात सोच सकते हैं कल को ना कर सकते हैं कोई ताकत खड़ी हो जाए जो इस देश के सुपिंतरता को हासल कर ले और तंफ को बदल दे भारत का जो उपर वाला क्लास है जो अंग्रेजों का जैसा व्यवहर करता है सरकार में है या सरकार के साथ में इस क्लास से बहु लेकिन मार्केट में जो कीमत मिलनी चाहिए दाव नहीं मिल रहे हैं तो वो सुषाइट कर रहे है। भारत के किसान कितने बड़े पैमाने पर सुसाइट करते हैं वो आप जानते हैं तो हमने इसको reverse करने की कोशिश की कि cost of production खेती का कम हो सके इसके लिए कुछ कर सकते हैं क्या तो हमने कुछ experiment के और उसमें हम सफल हुए हमने हिंदुस्तान के साथ हजार हेक्टेयर जमीन पर cost of production 90% कम करा लिया 90% कम करा लिया कैसे कम करा लिया जो किसान यूरिया डेपी सुपरफॉस्पेट इस्तेमाल करते थे उनको हमने ट्रेनिंग दे दे कर दे दे कर पह दिया और सिखा दिया कि यूरिया डेपी बंद करो गाय का गोबर बहस का गोबर जो किसानों के लिए आसानी से उपलब्द है गाओं में उसका इस्तेमाल करे तो पहले उनके मन में डर था कि इससे productivity कम होगी fertility कम होगी हमने कुछ experiment के लिए model गाओं बनाए जहां पर पहले ये करके दिखाए वो model गाओं ने उनको confidence ले दिया और हमने जब ये model गाओं बनाए तो उसमें सिख्ध हो गया कि ना तो productivity कम होती है ना fertility कम होगी गाय का गोबर, भेंस का गोबर, गाय का मूतर, भेंस का मूतर, जानवरों का जो कुछ भी waste है उसको हम manure के रूप में इस्तेमाल करें वो हमने करके देख लिए 60,000 hectare में हम आज कर रहे है और उसमें से जो कुछ भी produce हो रहा है वो market में जब हम बेचने के लिए जाते हैं तो जो normal price है उससे ज़्यादा हमें में बेच रहे हैं बाजार में सादरा गेहू भारत में 10-12 रूपय किलो है हम जो गेहू बेच रहे हैं वो 18 रूपय किलो तक है रहा हम से बिखता है इसी तरह चावल पैदा किया है दालें पैदा किया है फल पैदा कर रहे हैं सबजी पैदा कर रहे हैं हमारे यहाँ जो भी किसान इस तरह की सबजी कर रहे हैं, उनकी तो हाथों हाथ बिक जाती है, बाजार तक भी नहीं आप टे है, हमने देख लिया है कि इसको बड़े पैमाने को कर सकते हैं, तो इसके लिए हमने ट्रेनिंग सेंटर शुरू किये हैं, गाओं गाओं में किसानों किया, 118 गाओं में अभी हमारे ऐसे ट्रेनिंग सेंटर चल रहे है, वहां हम किसानों को ट्रेनिंग देते हैं, वो फिर गाओं गाओं जाके दूसरों को ट्रेनिंग देना शरू करते हैं, इससे हम मानते हैं कि उनका cost of production कुछ कम हो सकता है और जितना cost of production कम होगा उतना ही उनका income बढ़ जाएगा दूसरा हमने उनका empowerment हो इसके लिए एक काम और शुरू किया है कि हमारे देनिक जीवन में काम आने वाली छोट छोटी बहुत सारी चीज़ें है साबून है, मंजन है washing powder है, detergent powder है shampoo है, tooth powder है, tooth paste है यह सब zero technology के item है इनको बनाना कोई मुश्किल काम नहीं तो हमने वो ट्रेनिंग देना शुरू किया गाओं-गाओं और आज ही वो ट्रेनिंग देकर 55 से जादा products है जो इन गाओं में हम बनवाते हैं और बहुत आसनी से देश में बिग जाते हैं हम shampoo बनाते हैं और हमारे shampoo का जो base है वो भारत के बाजार में बिखने वाले विदेशी कंपनियों के shampoo base से बिल्कुल अलग है विदेशी कंपनियां जो shampoo बनाती हैं वो sodium laurel sulfate से बनाते हैं, हम जो shampoo पानी बहुत कम खर्च होता है और जो बाल धोने के बाद पानी निकलता है वो खेत में एक पैसे का भी नुकसान नहीं करता है अभी जो सोडियम लॉरेल सेल्फिट वाले शेंपू आप इस्तेमाल करते हैं जिसमें जाग बहुत बनता है उसका जो पानी है वेस्ट तो आप खेत में डाल दीजिए खेत खतम हो जाएगा आपका मिट्टी की फर्टलिटी खतम हो जाएगा लेकिन ज केमिकल सोडियम लॉरेल सेल्फिट सबसे आदा उनको मार देता और पानी के माइक्रोब्स मेरे तो पानी खतम हो जाता है हमारे किसी भी ऐसे प्रोड़क्ट से एक पैसे का भी कोई माइक्रोब की हत्या नहीं होती इसलिए हम उसको अहिंसक शैंपू करके पूरे भारत में म ऐसी आपने साबून बनाने शुरू किये हैं गाउं गाउं में आप में से चाहें तो कुछ लोगों को मैं सेम्पूल उपलॉप्लक्त करा दूँगा नारियल का तेल इस्तेमाल करके दुनिया में सबसे पहला साबून हमने बनवाया है और छोटे छोटे गाउं में बनवाय अगर हम हमारे देश का raw material इस्तेमाल नहीं करेंगे तो दूसरे से कैसे आप एक्षा करेंगे के वो इस्तेमाल करें हम चाहें तो वो साबून पामूली नॉयल से बना सकते हैं लेकिन हम नहीं बनाते क्योंकि वो इंपोर्ट करना पड़ता है हम नारियल के तेल का साबून हम 85% TFM का बनाते हैं और वो साबून भारत में बड़े आराम से 15 रुपई का 1500 ग्राम बिग जाता है जबकि उसी क्वालिटी का विदेशी कंपनी का साबून 45 रुपई का 100 ग्राम मिलता है दफ जिसमें वो पामूली नॉयल इस्तेमाल करते हैं नारियल तेल भी कभी नी डाते तो ऐसे छोटे-छोटे सामान हमने वाशिंग पाउडर अभी डवलप किया है और वो वाशिंग पाउडर में हम चैलेंज करते हैं दुनिया की हर कंपनी को हमने टेस्ट भी करा ली है सबी लेबरेटरी में कि हमारे वाशिंग पाउडर से धुले हुए कपड़े का पानी आ और शेंपू इस क्वालिटी का है कि आप वाशिंग मशीन में भी इस्तेमाल करें और ऐसे ऐसे छोटे-छोटे कई प्रॉड़क्स हमने डवलप किया है विदेशी कंपनिया जो साबून का वाशिंग पाउडर 180 रुपए की हमारा जो वाशिंग पाउडर है इस क्वालिटी बनाते हैं गो मूत्र से और गो मूत्र के मॉस्कीटो र।डंड के बारे में जıtने भी हंडुस्तान में टॉक्सिको लॉघिकर इसांनलों कर से ज्यादा सेफ मॉस्कीटो र।ड़्ेंट हो नहीं सकता और गाय के गोवर से हमने मच्चर अगरवत्ती बनाई है वह एक कछष ओवर से हम ऐसे 35 प्रॉडक्ट बनाते हैं, गो मूत्र से औशदिया बनाते हैं, एक हमने आईड्रोप बनाया है गाय के मूत्र से, वो केटरेक्ट रिमूव कर देता है बिना किसी ऑपरेशन के, केटरेक्ट का दुनिया में एक ही ट्रीटमेंट है ऑपरेशन, हम गो मूत्र से को Medicine मानने को तयार नहीं थी लेकिन Government ओफ India को convince कराने के लिए हमें अमेरिकन पेटन का सहरा लेना पड़ा क्योंकि अमेरिका ने 2002 में आए मुत्र को पेटन ले लिया था तब Government of India convince हुई कि हाँ ये Medicine तो इस तरह की कुछ कोशिश हमने किया और इस पूरी कोशिश में ध्यान हमने ये रखाए कि ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करें जो गाओं में आसानी से उपलगत है हर एक गाओं में ये छोटे-छोटे इस तरह के हमने अभी हमने ये 118 गाओं में शुरू किया है कि कोई दिन 200 गाओं में हो, 500 में हो, 1000 में हो, 2000 में हो जैसे जैसे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे ये ताकत बढ़ेगी और यही ताकत एक दिन भारत को हो सकता है दूसरी आज़ादी की लड़ाई लड़ने के लिए 16 पैदा करेगी और ये लोग लड़कर अपनी स्वतंतरता हसिल कर लेंगे क्योंकि एक बार इनका आर्थिक इस्थिती अच्छी हो गई तो वो राजनेतिक ताकत तो अपने आप ले लेगे क्योंकि आर्थिक शक्ति मैंसे ही राजनेतिक शक्ति निकलती है और राजनेतिक शक्ति निकलने के बाद फिर संस्कृति और सब्विता की रक्षा मी हो सकती है जब तक आर्थिक रूप से वो कमजोर है तब तक आप उनसे कुछ अपिक्षा ने करते हैं और चलते चलते एक आखरी बात कि इनी गाओं को स्वावलम भी बनाने के लिए हमने गांदी जी जैसा एक्सपरिमेंट शुरू किया है गाओं गाओं में हम चर्खे देते हैं वो चर्खा चलाते हैं उसमें से सूप निकलता है हमारे चर्खे का आठ घंटे कोई भी काम कर ले साधरन से साधरन व्यक्ती तो उसको सत्तर से हसी रुपई आराम से मिल जाता है और एक चर्खे से पांच आदमी को रोजगार मिलता है रोजगा सत्तर से हसी रुपई ऐसे कुछ हजार चर्खे हम भारत में चलबा रहे है 108 गाम हमारी कोशिश है कि इनकी संग्या बढ़ती जाए उसमें से बनाए हुआ सूथ उससे खादी हम बनाते हैं वो खादी भारत में कई स्थानों पर उपलब्द है मैं यहां लाया हूँ सेंपल के रूप में वो आप चाहेंगे तो पीछे देख सकते हैं और हमने 160 खादी की डिजाइन डवलब किया है हाथ से बनाई हुई, हाथ से काती हुई और उसमें जो कलर हम इस्तेमाल करते हैं वो बाहर से नहीं डालते नैचुरल कलर का कॉटन हमने डवलब्द किया है और औरगेनिक कलर से इस्तेमाल किया है तो ऐसी कुछ कोशिश हम थोड़े थोड़े इस तरह पर कर रहे हैं यही कोशिश अगर बहुत बड़े पैवाने पर हो जाए हम भारत के कुछ इस्थानों पर कर रहे हैं आप जैसे लोगों के मन में अगर ये बात बैट जाए और आपकी मदद से ये और इस्थानों पर हो जाए ये मल्टिप्लिकेशन होता चला जाए तो थोड़े दिन में ये बविश्व में भी हो सकता है अगर वरतमान उसका ठीक कर सकें तो इस विश्वास के साथ आपका आभार बहुत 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 है